Hello friends, welcome to the StudyIQ's YouTube channel. मेरा नाम है विशाल चौहान और history के अपने इस सीरीज में वर्ल्ड history का आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे द New Imperialism. लेकिन आज के टॉपिक पर बढ़ने से पहले मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूंगा कि अगर उन्होंने अभी तक मेरे प्रीवियस सेशंस नहीं देखे हैं, so make sure they watch all those previous sessions. StudyIQ के चैनल पर जाइएगा, आपको मेरे नाम से वहां पर प्लेलिस्ट मिल जाएगी, या अगर आप सिंपली यूट्यूब के सर्च बार पर मेरा नाम लिखते हैं तो वहां पर आपको प्लेलिस्ट अवेलेबल हो जाएगी। विशाल चौहान के नाम से history सेशंस होंगे, उन सेशंस में आप देखिए, राइट। अगर आपको imperialism, द New Imperialism समझना है तो जो मैंने ओल्ड imperialism जो समझाया है, राइट, रेनेसांस से लेकर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से लेकर colonialism से लेकर जो मैंने पूरा का पूरा ये टॉपिक क्लियर किया है, so go through all those topics. Unification of Germany और इटली, ये सारी चीजें आपको पढ़नी पड़ेंगी, तभी आप समझ पाएंगे द New Imperialism को। सो मैं चाहता हूं कि आप लोग पिछले सेशंस जरूर देखें थॉरली, और उन सेशंस में जो मैंने सवाल पूछे हैं उनके जवाब आप मुझे कमेंट के माध्यम से जरूर दें और अपना फीडबैक जरूर प्रोवाइड करें कि आपको सेशंस अच्छे लगे या बुरे लगे। कमेंट्स मुझे बताइएगा कि कहाँ कहाँ कौन कौन सी बात आपको अच्छी लगी, कौन सी बात आपको बुरी लगी मेरी, right. Your feedback is really very necessary. उसके अलावा अगर आप StudyIQ की एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं तो उस पर सीएसई से रिलेटेड एक थरो कोर्स अवेलेबल है। अगर आप चाहते हैं कि आप अपने कंफर्ट जोन में बैठ के घर पर आराम से बैठ के जो है वो पूरा सीएसई के लिए तैयार करें, StudyIQ आपके लिए लेकर आया एक स्मार्ट कोर्स जो कि अवेलेबल है StudyIQ की एप्लीकेशन पर। Make sure you install that, right. The link for the application is right there under the, इस वीडियो के नीचे जो आपको डिस्क्रिप्शन दिखेगा इस वीडियो का, वहां पर आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। खैर शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। सो जैसा कि मैंने कहा, द New Imperialism आज हम समझने की कोशिश करेंगे। और यहां पर सबसे पहले आप देख रहे हैं कि imperialism के हमें कारण समझने हैं कि imperialism क्यों फैला, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं आपको डिफाइन कर दूं कि imperialism होता क्या है, उसके बाद हम कारणों की तरफ बढ़ेंगे, ठीक है। सो imperialism के लिए मैंने एक बिल्कुल बेसिक डेफिनेशन पहले भी दी थी अपने एक सेशन में, जिसमें मैंने आपको बताया था कि, कि अगर कोई एक शक्ति किसी और ज्योग्राफिकल रीजन पर कंट्रोल करती है अपना पॉलिटिकल, दैट मीन्स कोई एक, एक पॉलिटिकल शक्ति किसी और रीजन पर अपना पॉलिटिकल कंट्रोल एस्टेब्लिश करती है, तो वो कहा जाएगा कि वो उसका इंपीरियलिस्टिक कंट्रोल है, राइट। वो imperialism, इस, इसे कहा जाएगा imperialism. या मैं अगर और सरल भाषा में बोलूं तो सिंपल सी बात है, अगर एक राष्ट्र किसी और की भूमि पर कब्जा करता है तो इसे imperialism कहा जाता है। अब imperialism कई तरह के होते हैं, जिसमें से एक colonialism हमने समझा था। मैंने colonialism को पूरा अच्छे तरीके से आपको डिफाइन किया था। तो बिल्कुल आसान भाषा में बोलूं, अगर कोई एक गवर्नमेंट, एक टाइप ऑफ गवर्नमेंट, वो मोनार्कियल भी हो सकती है, कॉन्स्टिट्यूशनल जो है वो मोनार्की भी हो सकती है, वो एब्सोल्यूट मोनार्की भी हो सकती है, वो एक कोई पार्लियामेंट्री सिस्टम भी हो सकता है, प्रेसिडेंशियल सिस्टम भी हो सकता है, किसी भी तरह की गवर्नमेंट अगर किसी और पॉलिटिकल शक्ति को अपने कंट्रोल में लेती है तो उसे आप imperialism कहेंगे। ठीक है, सो ओल्ड, आज हम New Imperialism पढ़ने जा रहे हैं, दैट मीन्स हमें ओल्ड imperialism के बारे में जानकारी होनी चाहिए। तो ओल्ड imperialism तो सदियों से चला ही आ रहा है, जो कि भारत में भी था imperialism, इंपीरियलिस्टिक कंट्रोल। तुर्कियों ने भारत में अपना इंपीरियलिस्टिक कंट्रोल एस्टेब्लिश किया, ठीक है, जो दिल्ली सल्तनत आई, फिर मुगलों ने दक्षिण में अपना इंपीरियलिस्टिक कंट्रोल एस्टेब्लिश किया, मराठों ने उत्तर भारत में अपना इंपीरियलिस्टिक जो है वो कंट्रोल एस्टेब्लिश किया। तो ये भारत में भी चला है, यही same trend Central Asia, Asia के अन्य भागों में भी, चाइना में भी हुआ है, और यही से, सेम ट्रेंड europe में भी चला है। So from ancient and medieval times imperialism is the way how governments work, क्योंकि एंशिएंट और मेडिवल टाइम में हमने मोनार्कियल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट देखा, जो कि धीरे धीरे फ्यूडल सिस्टम में कन्वर्ट हुआ। ठीक है, सो जो ancient monarchical and then feudal systems किस तरह के हैं, ये इंपीरियलिस्टिक हैं। लेकिन हमें imperialism का एक और हिट नजर आया आफ्टर द, आफ्टर रेनेसांस और जब अर्ली मॉडर्न पीरियड में europe ने कदम रखा, ठीक है, जिसमें उन्होंने कॉलोनियल एक्सपेंशन किया। सो पहला फेज उसको हम कहते हैं फर्स्ट imperialism. ठीक है, वैसे तो imperialism एंशिएंट टाइम से चला आ रहा है, लेकिन जो हमारा कंसर्न है, क्योंकि हम New Imperialism पढ़ने जा रहे हैं तो हमें ओल्ड imperialism पता होना चाहिए। तो हम किसे, क्या एंशिएंट वाले ओल्ड ओल्ड imperialism को कंसीडर कर रहे हैं? हम नहीं, हम ओल्ड imperialism या फर्स्ट imperialism किसको कंसीडर करेंगे? जो इस तरह कहा जाए कि जो जोग्राफिकल डिस्कवरीज के बाद जो कॉलोनीज एस्टेब्लिश हुई है वो, राइट, दैट मीन्स जो चार मुख्य बड़ी शक्तियां थी, स्पेन, पुर्तगाल, ब्रिटेन और फ्रांस, इन्होंने जो न्यू वर्ल्ड में अपनी कॉलोनीज एस्टेब्लिश करी हैं, उसके अलावा भारत, साउथ ईस्ट एशिया में जो अपनी कॉलोनीज एस्टेब्लिश करी हैं, ये आपका first phase of coloni-, colonial imperialism है। अब हमें second phase of colonial imperialism देखना है, वो कब आया? वो second phase of colonial imperialism आया इन मिड नाइनटीन्थ सेंचुरी, यानी 1850 के बाद। क्यों आया? क्योंकि second phase of colonial imperialism इसलिए आ सका क्योंकि in mid nineteen century industrial revolution has acquired a certain pace, एक पेस जो है वो एक्वायर कर लिया था इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ने मेनलैंड europe में। तो जब मेनलैंड europe की शक्तियां हैं, अब वो भी बढ़ चढ़कर colonialism में पार्टिसिपेट करने लगी थी। पहले colonialism में पार्टिसिपेट करने वाली जो मुख्य शक्तियां थी वो ब्रिटेन, फ्रांस, नीदरलैंड्स, स्पेन और पुर्तगाल थे। ठीक है, जिसमें से ब्रिटेन सबसे पहले इंडस्ट्रियली रेवोल्यूशनाइज कर गया अपने आप को, और फिर धीरे धीरे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन मेनलैंड europe में फैला। और जब यूनिफिकेशन, यूनिफाई किया इटली और जर्मनी ने अपने आप को, तो इटली और जर्मनी और रशिया, ये सब शक्तियां भी अब colonialism में उतर गई। तो जब europe की अन्य शक्तियां colonialism में उतरी तो स्पेन, पुर्तगाल, फ्रांस और ब्रिटेन के ऊपर भी प्रेशर पड़ा कि अब वो बढ़ चढ़कर उतरे colonialism में। इसे कहा गया है New Imperialism, कि आप in mid nineteen century after the hit of industrial revolution in mainland Europe, जब मेनलैंड europe की शक्तियाँ बढ़ चढ़कर colonialism में पार्टिसिपेट लेने लगी, तो जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कॉलोनियल शक्तियाँ थी उन्होंने भी अपना इंपीरियलिस्टिक स्ट्रक्चर एक्सपेंड करना शुरू किया, जिसे हमने कहा है New Imperialism. लेकिन इसमें केवल यूरोपियन शक्तियाँ ही शामिल नहीं थी, क्योंकि अब की बार New Imperialism में नए खिलाड़ी यूएसए भी थे, क्योंकि यूएसए भी अब imperialism में बढ़, यूएसए में भी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का हिट आया और उन्होंने भी अब बढ़ चढ़कर New Imperialism में पार्टिसिपेट करना शुरू किया, क्योंकि उन्होंने भी अपना, जो मैंने आपको अमेरिकन सिविल वॉर समझाया ना, उन्होंने भी अपना सिविल वॉर सुलझा लिया है। तो पूरा यूनाइटेड स्टेट्स अब इंडस्ट्रियली रेवोल्यूशनाइज कर रहा है अपने आप को, और वो भी एक इंपीरियलिस्टिक शक्ति के रूप में उभर रहा है। उधर ईस्ट में जापान भी अपने आप को इंडस्ट्रियलाइज कर रहा है और जापान भी एक इंडस्ट्रियल, इंडस्ट्रियल शक्ति के रूप में उभर रहा है। और मेनलैंड में रशिया भी सोच रहा है कि हम भी जो है वो एक बड़े इंपीरियलिस्टिक शक्ति के रूप में उभरे। रशिया अपने आप को यूरोपियन कंसीडर कर रहा है, ठीक है। सो आज हम यही सारी चीजें समझेंगे कि किस तरह जो सेकंड फेज ऑफ imperialism है, जिसको New Imperialism कहा गया, जो कि 1850s के बाद हुआ, जो कि ना ही केवल europe तक, europe की शक्तियों तक सीमित था, एशिया और यूएसए ने भी imperialism में भागीदारी निभाई। इसे हमने कहा है New Imperialism. सो आई होप आपको ओल्ड imperialism और New Imperialism में डिफरेंस समझ आया होगा। ओल्ड imperialism हर जगह है, एंशिएंट समय से चला आ रहा है, लेकिन हम उसे कंसीडर नहीं कर रहे। ओल्ड imperialism या द या the first phase of colonial imperialism, क्योंकि हम मॉडर्न वर्ल्ड history से कंसर्न है तो हम कॉलोनियल imperialism को समझ रहे हैं, बिकॉज imperialism कई तरीके का हो सकता है, ठीक है। जैसे भारत में, भारत में imperialism कैसा है, अगर मुगलिया शक्ति ने दक्कन को कंट्रोल में लिया तो वो दक्कन उनका क्या हुआ, इंपीरियलिस्टिक एक्सपेंशन हुआ, राइट। और दक्कन में उन्होंने अपना क्या बिठाया, वहाँ पर एक मनसबदार बिठाया, ठीक है। So it is not colony. Colony को मैंने कैसे एक्सप्लेन किया था कि जो मदर कंट्री है उसको सभी सारा का सारा प्रॉफिट पहुंचाएगा, ठीक है। कॉलोनी एक ऐसा मदर कंट्री का ऐसा इंपीरियलिस्टिक एक्सपेंशन है, ठीक है, जहाँ से जो भी रेवेन्यू निकलेगा वो मदर कंट्री को जाएगा। लेकिन दक्कन मुगल में जो रेवेन्यू निकलता था वो दक्कन के काम में आता था, राइट। वो सब सारा का सारा दिल्ली नहीं भेजा जाता था या आगरा नहीं भेजा जाता था, ठीक है। So this is the difference between the old existing imperialism and the new imperialism, the first phase of colonial imperialism, then the new imperialism. So we are concerned with the imperialism that happened in in whole of the world, but the imperialistic powers were from Europe, right? Europe की थी इंपीरियलिस्टिक शक्तियां, उन्होंने पूरी दुनिया को अपने कॉलोनियल रिजीम में इंक्लूड किया। और ये जो बढ़ती हुई होड़ है, ये जो कंपटीशन है, आज हमें उस कंपटीशन को समझना है कि वो कंपटीशन क्यों है। सो, आज का हमारा ये सेशन कंसेप्चुअल रहने वाला है, इसमें आपको ज्यादा फैक्ट्स निकल कर नहीं आएंगे। क्यों? क्योंकि आज मैं आपको New Imperialism की थ्योरी पढ़ाऊंगा पूरी, New Imperialism है क्या, और जो आगे आने वाले सब्सिक्वेंट सेशंस होंगे उसमें मैं आपको समझाऊंगा कि किस तरह ने, किस तरह यूएसए ने imperialism किया, किस तरह जापान imperialism में कूदा, कूदा, किस तरह जो नई यूरोपियन शक्तियां थी और जो एग्जिस्टिंग यूरोपियन शक्तियां, शक्तियां थी उनमें होड़ आई, उनमें कंपटीशन हुआ africa को कॉलोनाइज करने का, साउथ ईस्ट एशिया को कॉलोनाइज करने का। भारत तो ऑलरेडी कॉलोनाइज्ड है और भारत में अन्य यूरोपियन शक्तियों को एक्सक्लूड कर दिया है किसने? ब्रिटेन ने। वो हमने पढ़ा, ठीक है। कार्नेटिक वॉर्स हमने पढ़ी, पुर्तगालियों के साथ और डचों के साथ क्या जो है वो पॉलिसी अपनाई अंग्रेजों ने, ये सारी चीजें हमने पहले कंसीडर करी हैं, ठीक है। सो अगर आपने मॉडर्न history के टॉपिक्स नहीं देखे हैं इंडिया की, तो जाइए प्लेलिस्ट में ढूंढिए उन टॉपिक्स को और पढ़िए उन टॉपिक्स को, ठीक है। अब यहाँ पर कई स्टूडेंट्स मुझे ये बोलते हुए मिलते हैं कि सर सेशंस आपके अरेंज नहीं हैं, तो और उन स्टूडेंट्स को मैंने क्लियर एक बात बोली है कि अगर आप सेशंस को अरेंज नहीं कर सकते, सो क्वेश्चन योरसेल्फ कि आपको सिलेबस नहीं पता है, तो सबसे पहले आप सिलेबस पढ़िए। अगर आप सेशंस को अरेंज नहीं कर पा रहे हैं दैट मीन्स आपको सिलेबस की जानकारी नहीं है, ठीक है। तो पहले सिलेबस की जानकारी रखिए, फिर उसके बाद प्लेलिस्ट में जाइए और आपको दिखेंगे सारे सेशंस, आप अरेंज करना सीखेंगे सारे सेशंस को। So make sure you go through all those sessions. उन्हीं सेशंस में मैंने एक एक सेशन में जो है वो छोटे छोटे पार्ट्स अपने समझ के जो है वो छोड़ दिए हैं और आपको उन सारे पार्ट्स को इकट्ठा करना है, इसीलिए आपको सभी सेशन से गुजरना ही पड़ेगा और पूरे पूरे देखने पड़ेंगे आपको, राइट। खैर आइए अब शुरू करते हैं New Imperialism. और New Imperialism आपको समझ आया, आफ्टर एटीन फिफ्टीज नई यूरोपीय शक्तियां, ऑलरेडी एग्जिस्टिंग यूरोपीय शक्तियां, यूएसए और जापान और रशिया, इन्होंने अब जो कॉलोनियल, जो कॉलोनियल एक्सपेंशन अपना किया और एग्जिस्टिंग कॉलोनीज में जो लड़ाइयां हुई वो है नया imperialism, ठीक है। खैर इकोनॉमिक रीजन देखिए क्या है। पहला पॉइंट है, at the heart of imperialism were the economic benefits emanating from the industrial revolution that could only be maintained and enhanced if the mother country had three advantages. ठीक है, देखिए इकोनॉमिक बेनिफिट के लिए imperialism पहली बात, और इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से इस imperialism को पुश मिला है इस imperialism को एक बहुत, मतलब मैंने आपको इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन समझाया था, मैंने आपको बताया था इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से डिमांड बढ़ गई, sorry not demand but supply बढ़ गई, ठीक है, क्योंकि डिमांड तो ऑलरेडी थी, ग्लोबल ट्रेड से डिमांड बढ़ गई थी, इसीलिए तो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया। सो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से सप्लाई बढ़ गई, सप्लाई बढ़ गई तो europe में आ गया सरप्लस। अब europe में जितनी भी इंडस्ट्रियल शक्तियां थी, स्पेन, पुर्तगाल, फ्रांस, जर्मनी नई इंडस्ट्रियल शक्ति, प्रूशिया एक्चुअली नई इंडस्ट्रियल शक्ति के रूप में उभर रहा था, उधर रशिया, पोलैंड, लिथुआनिया एक नए, नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क, ये सब, नीदरलैंड्स वगैरह, ये सब नई इंडस्ट्रियल शक्तियों के रूप में उभर रहे थे। इन सबको जो है वो अब ट्रेड करना था, ठीक है, अपना मैक्सिमम प्रॉफिट भी तो चाहिए था ना, mercantile economy, maximum export minimum import, ठीक है, और maximising the profit capitalist economy या मर्केंटाइल कैपिटलिस्ट इकोनॉमी, ठीक है। सो अब इन अब इन जो भी इंपेरियलिस्टिक शक्तियां हैं europe में जिन्होंने सरप्लस बढ़ा दिया, तो अब बेचने के लिए कॉलोनीज चाहिए, तो साउथ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका। अब देखिए after the French Revolution South America में धीरे धीरे डीकोलोनाइजेशन हुआ, ठीक है। After the American Revolution North America में धीरे धीरे डीकोलोनाइजेशन हुआ। So after neo neo Napoleonic war भी साउथ अमेरिका में या जो लैटिन अमेरिका है उसमें काफी हद तक डीकोलोनाइजेशन हुआ। तो ये जो डीकोलोनाइजेशन वाला जो पूरा फेज है मैं आपको कराऊंगा। डीकोलोनाइजेशन जो है वो एक बार तो नेपो एक बार तो अमेरिकन रेवोल्यूशन, फ्रेंच रेवोल्यूशन और नेपोलियोनिक वॉर के बाद हुआ है, ठीक है। वहां से जो न्यू वर्ल्ड है वो डीकोलोनाइज हो गया, North America, South America decolonise हो गए, मतलब ज्यादातर हिस्से उनके। उसके बाद डीकोलोनाइजेशन आपका फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद हुआ है एक बार, दूसरा फेज ऑफ डीकोलोनाइजेशन, और तीसरा फेज ऑफ डीकोलोनाइजेशन हुआ आपका सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद। डीकोलोनाइजेशन का मतलब क्या है कि जो कॉलोनीज हैं, ठीक है, जो वहां के नेटिव्स थे, उन्होंने लड़ झगड़ कर ऑप्रेसर्स को भगा दिया और अपने आप को रिपब्लिक्स, मोनार्कियल डिक्टेटरशिप्स, जिस भी तरह की जो भी रिजल्टिंग या कंसीक्वेंट गवर्नमेंट जो है वो एस्टेब्लिश हुई, उन्होंने बेस्ट पॉसिबल कोशिश करी कि अपने इंटरेस्ट को प्रिजर्व किया जाए। तो डीकोलोनाइजेशन पे एक अलग से टॉपिक लेकर आऊंगा, पहले colonization हम पूरा समझ लेते हैं, फिर डीकोलोनाइज करेंगे एक एक करके सबको, ठीक है। बट ये मैंने आपको बताया ही कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, उससे पहले American Revolution, French Revolution and Napoleonic Wars की वजह से नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका डीकोलोनाइज हो गए। सो नॉर्थ अमेरिका में एक बड़ी शक्ति उभर गई, साउथ अमेरिका तो अभी भी स्ट्रगल कर रहा था, लेकिन नॉर्थ अमेरिका एक बड़ी शक्ति आ गई। नॉर्थ अमेरिका में एक बड़ी शक्ति कौन थी? यूएस एंड ए, ठीक है, US, United States of America. So USA ने भी जो है वो अपना इंपीरियलिस्टिक एक्सपेंशन करना शुरू किया, ठीक है। नेक्स्ट चीज देखिएगा, अब तीन चीजें हैं जो कि इस तरह की इंपीरियलिस्टिक शक्तियों के लिए बहुत जरूरी हैं। First, it should have an uninterrupted supply of cheap industrial raw materials. देखिए, कॉलोनीज एस्टेब्लिश करने का मतलब क्या है?
कॉलोनीज क्यों एस्टेब्लिश की गई? ठीक है, ब्रिटिश भारत में आए तो भारत को कॉलोनाइज क्यों किया उन्होंने? ठीक है, ब्रिटिश जब भारत आए तो भारत की जो हैंडलूम इंडस्ट्री थी, भारत का जो हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री था, वो लोग इतने माहिर थे और इतना बेहतरीन सामान प्रिपेयर करते थे जिसकी डिमांड europe में बहुत थी। सो पुर्तगालियों ने, डचेस ने, फ्रेंच ने, ब्रिटिश ने भारत से क्या किया? भारत से वो तैयार सामान भारतीय मार्केट्स, बंगाल, दक्षिण भारत की, सूरत की, ठीक है, और मराठे जो महाराष्ट्रियन कोस्ट लाइन है या जो वेस्टर्न घाट की कोस्ट लाइन है, यहाँ से वो तैयार माल उन्होंने खरीदा, अपनी जेब से पैसा देके खरीदा और बहुत बड़े दाम, बहुत हायर दामों में उन्होंने europe में जाकर बेचा, जिससे उनको मुनाफा हुआ। लेकिन उनको धीरे धीरे एक बात समझ आई कि ये जो तैयार सामान है ये तो हम अपने देश में भी तैयार कर सकते हैं और यहां से हमें इतना महंगा खरीदना पड़ रहा है, हम अपने देश में सस्ते में तैयार करवा लेंगे मैनुअली, पहले मैनुअली। लेकिन भारत से सस्ते में कच्चा माल खरीदना पड़ेगा अब, तो कच्चा माल खरीदना अभी भी उनको महंगा पड़ रहा है क्योंकि जेब से पैसा देना पड़ रहा है, लागत लग रही है। तो क्यों ना जहां से कच्चा माल हम खरीद रहे हैं उस एरिया को हम पॉलिटिकली अपने कंट्रोल में ले लें। अगर हम उस एरिया को पॉलिटिकली अपने कंट्रोल में ले लेंगे तो वहां से जितना भी कच्चा सामान है उसको हम लगान के तौर पे सीधा उनसे छीन सकते हैं, नेटिव पॉपुलेशन से। हेंस colonialism. ठीक है, तो जो कच्चा सामान या तैयार सामान टैक्स के रूप में आप अगर जनता से खरीदने के बजाय अगर आप जनता से छीन सकते हैं टैक्स के नाम पे, तो क्यों ना आप पॉलिटिकल अधिकरण करें। इसीलिए अंग्रेजों ने पहले धीरे धीरे इकोनॉमिक colonization किया और फिर पॉलिटिकल colonization किया। पॉलिटिकल तौर पे कॉलोनीज अपनी एस्टेब्लिश करी, पहले इकोनॉमिक कॉलोनीज एस्टेब्लिश करी। इकोनॉमिक कॉलोनीज का मतलब यह है कि मार्केट को मोनोपोलाइज करना शुरू किया, केवल वही खरीद खरीदार रह गए। ठीक है, पहले तो उन्होंने यही कोशिश करी कि केवल हम ही खरीदें ताकि जिस दाम पे हम खरीदें बेचने वाले को उस दाम पे बेचना ही पड़े। दिस वाज इकोनॉमिक colonization. ठीक है, और फिर धीरे धीरे पॉलिटिकल colonization कर लिया कि अब हम खरीदेंगे नहीं, सीधा छीनेंगे। ठीक है, so this was the need to form colonies. But before, prior to industrial revolution, Bharat से कच्चा सामान ले जाया जा रहा था europe में, और europe में उसको कच्चे सामान से जो है वो europe की जो हैंडलूम्स थे, europe के जो हैंडीक्राफ्ट थे, वो उसको तैयार कर रहे थे और फिर बेचा जा रहा था। ये ये जो पूरा प्रोसीजर था ये समय ज्यादा ले रहा था, इसमें इन्वेस्टमेंट ज्यादा थी और मुनाफा कम था, इसीलिए europe में धीरे धीरे इंडस्ट्रियलाइजेशन आ गया। So industrialisation was natural for Britain in Europe. मैंने आपको बोला ना, ब्रिटेन में इंडस्ट्रियलाइजेशन नेचुरली आया है, उसके कारण मैंने इंडस्ट्रियलाइजेशन वाले टॉपिक में ग्रेटली एक्सप्लेन किए थे। अगर नहीं पढ़ा है तो जाकर जरूर पढ़ें। ठीक है, प्लेलिस्ट में जाइएगा, इंडस्ट्रियलाइजेशन वाला टॉपिक पढ़िएगा कि ब्रिटेन में ही क्यों इंडस्ट्रियलाइजेशन आया, मैंने एक्सप्लेन किया अच्छे से नेचुरली। सो ब्रिटेन में लग गई मशीनें। अब ब्रिटेन में मशीनें लग गई तो भारत से कच्चा सामान उनको अब और जोरों शोरों से इकट्ठा करना है। लेकिन जब वो मशीनें europe के अन्य देशों में लगने लगी तो अब ब्रिटेन के हाथ पैर फूलने लगे कि अब हमें मार्केटों को कंट्रोल करना है स्ट्रांगली। एक तो एक्सपेंशन भी करना है अपना और कंट्रोल भी करना है, क्योंकि अगर आपको भारत में अपनी कॉलोनी को प्रिजर्व करके रखना है तो भारत के आसपास के एरिया को भी कॉलोनाइज करना पड़ेगा, क्योंकि कॉलोनी यानी कि केवल भारत एज अ भू, मतलब भारतीय उपमहाद्वीप का जो मेनलैंड है या पेनिनसुलर रीजन है, आप वहां पर पॉलिटिकल कंट्रोल करो उससे काम नहीं चलेगा। आपको समुद्रों को भी, आपको जो है वो अरेबियन और बंगाल का जो, बंगाल की जो खाड़ी है और अरेबियन जो सी है, इनमें जो ट्रेड हो रहा है, इंडियन ओशियन और अटलांटिक ओशियन में जो ट्रेड हो रहा है, इन ट्रेड रूट्स को भी तो आपको कंट्रोल करके रखना है, ठीक है। किस देश में, किस कॉन्टिनेंट में कहां से एंटर कर रहा है, ठीक है, तो आपको उन तो स्पेसिफिक पोर्ट, स्पेसिफिक आइलैंड्स, ठीक है, आपको जो है वो कॉलोनाइज करने पड़ेंगे ताकि आप अपनी एग्जिस्टिंग कॉलोनीज को मेंटेन कर सकें। इसीलिए colonization में इंक्रीज आया after the industrial revolution, hence that is came to be known as new imperialism, ठीक है। तो New Imperialism का एक फंडा, एक फंडा और है कि बड़े लेवल पर colonization इसलिए किया गया ताकि ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कॉलोनीज को प्रोटेक्ट किया जा सके, ठीक है। खैर, तो पहली चीज है it should have an uninterrupted supply of cheap industrial raw materials. So एक, एक इंपीरियलिस्टिक माहौल बनाने के लिए सबसे पहली चीज क्या चाहिए? Uninterrupted supply of cheap industrial raw material. Cheap industrial raw material, कोयला भारत से, मिनरल्स, आयरन ओर चाहिए भारत से, या अन्य अरेबियन देशों से अगर कच्चा तेल ले जाना है, भारत से कॉटन ले जाना है, जूट ले जाना है, ठीक है, या और भी जितना भी कच्चा सामान है वो भारत से अगर अनइंटरप्टेड चाहिए तो पूरे भारतीय उपमहाद्वीप को पॉलिटिकली कॉलोनाइज करो और फिर लोगों से टैक्स के रूप में सीधा छीन लो, खरीदने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। This was their policy. So uninterrupted supply of cheap industrial raw material, ठीक है, अनइंटरप्टेड यानी कि बगैर रुकावट के चीप सस्ता इंडस्ट्रियल रॉ मटेरियल कैसे मिलेगा? अगर आप जनता से खरीदोगे नहीं, उनसे छीन लोगे। उनसे छीनने की स्थिति में आप कब आओगे? उनसे छीनने की स्थिति में आप तब आओगे, तब आओगे अगर आपकी वहां पर सरकार हो। अगर आपकी वहां सरकार कैसे होगी? जब आप वहां पर पहले अपना इकोनॉमिक, मैंने आपको बताया धीरे धीरे अंग्रेजों ने कैसे अपना पॉलिटिकल कंट्रोल जो है वो एस्टेब्लिश किया इंडिया में, उस डायरेक्शन में नहीं जाएंगे हम, हम ऑलरेडी एस्टेब्लिश कर चुके हैं वो। अगर आपने नहीं देखे हैं प्रीवियस सेशंस तो make sure you watch all those sessions, आपको पता चले मॉडर्न history जो मैंने कराई थी किस तरह अंग्रेजों ने धीरे धीरे भारत, भारत को कंट्रोल किया है, ठीक है। खैर, secondly it should have unrestricted access to markets for selling industrial products, and thirdly it should have access to cheap labor.
कच्चा सामान देखिए, colonies, Bharat as a colony अंग्रेजों के लिए कितनी मुनाफे, मुनाफे वाली थी, ठीक है। भारत से कच्चा सामान भी मिल रहा था उन्हें, पहली चीज। दूसरी चीज, भारत में जो कच्चा सामान वो भारत से ले जा रहे थे, कच्चा सामान यानी कि कोयला ले जा रहे थे, कॉटन ले जा रहे थे, जूट ले जा रहे थे भारत से, उससे उस कोयले को यूज कर रहे थे वो europe में अपनी रेलवेज में, अपनी मिलों में, उस कॉटन से वो बना रहे थे, पहले कपड़ा, पहले धागा बना रहे थे, फिर कपड़ा बना रहे थे, राइट। उस कपड़े को वो बुन कर जो है वो वेरेबल्स क्रिएट कर रहे थे और फिर उस वेरेबल्स को वो वापस लाकर भारत में लाकर बेच दे रहे थे, ठीक है। तो वो वेरेबल्स भारत में लाकर बेच दिए और भारत इतना बड़ा देश, इतने सारी जनता, सब कपड़े खरीदना चाहते हैं, सबको जो है वो विदेशी बाबू बनना है, तो सभी ने जो है वो शर्टें खरीद ली। तो वो माहौल भी क्रिएट किया अंग्रेजों ने। अगर पॉलिटिकल कंट्रोल है, प्रेस पे उनका कंट्रोल है पूरा का पूरा, सारे गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस पे उनका कंट्रोल है। भारत में इतनी गरीबी ले आओ, भारत के एक वर्ग को इतना गरीब कर दो कि अगर उनको हल्की सी किरण दिखे एजुकेशन की अंग्रेजी, तो उस अंग्रेजी एजुकेशन को वो ले लें, मैकॉले माइन्यूट 1835, ठीक है, उस हल्की सी किरण को वो ले लें और मतलब उस तिनके का वो सहारा ले लें और समाज का एक बहुत बड़ा वर्ग पूरी तरह अंग्रेजों पे डिपेंडेंट हो जाए इकोनॉमिकली और सोशली भी, ठीक है। और अगर अंग्रेजों की फर्म में काम करना है, अगर अंग्रेजों की एजुकेशन लेनी है तो अंग्रेजी कपड़ा भी पहनना पड़ेगा, समझ रहे हैं ना। डिमांड एंड सप्लाई, डिमांड भी अंग्रेज क्रिएट कर रहे हैं और सप्लाई भी अंग्रेज दे रहे हैं, ये खेल समझिए, ठीक है। खैर, सो दूसरी चीज भी थी अनरिस्ट्रिक्टेड एक्सेस टू मार्केट्स। भारत एक बहुत बड़ा मार्केट था उनके लिए, चाइना बहुत बड़ा मार्केट था उनके लिए, South East Asia, Africa, North America, South America, these all were markets and producers were chiefly centred in Europe. But जब वो प्रोड्यूसर्स इंग्लैंड से मेनलैंड, मेनलैंड europe में आ गए और मेनलैंड europe से फैलते हुए वो रशिया में चले गए, यूनाइटेड स्टेट्स में आ गए, जापान भी आ गए, तो ये नए खिलाड़ी आ गए अब कॉलोनियल रेस में। और वही हमें समझना है नए खिलाड़ी क्यों आए, ठीक है। तो सबसे पहला इकोनॉमिक कारण हम समझ रहे हैं। तो इकोनॉमिक कारणों में हमने देखा, इकोनॉमिक कारणों में सबसे पहले तो हम ये चीज देख रहे हैं कि अगर इस तरह का इंपीरियलिस्टिक स्ट्रक्चर बनाना है तो ये तीन कंडीशंस होनी चाहिए, जो कि क्या है, पहला रॉ मटेरियल की चीप सप्लाई, दूसरा मार्केट अवेलेबल होना चाहिए, और तीसरा लेबर होना चाहिए आपके पास भर भर के। अब अगर आपको अपनी प्लांटेशंस में काम करवाना है, आपको अपनी मिलों में काम करवाना है, तो इंग्लैंड के पास अपनी खुद की जनता बहुत थी। देखिए, बहुत बच्चे ना, बहुत सारे स्टूडेंट्स और बहुत सारे आम जनता भी इस अंधकार में है कि Britain was very rich and India was very poor.
भारत के पास इतना पैसा था, अंग्रेजों के पास खाने के लाले थे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से पहले, और भारत में इतना पैसा था, इतना धन था, इतनी संपत्ति थी, इतनी समृद्धि थी जितनी अंग्रेजों ने कभी देखी नहीं थी। लेकिन वो भारत के भी एक बहुत छोटे से वर्ग के पास थी, आम जनता के पास नहीं थी वो संपत्ति, वो संपत्ति और वो समृद्धि। वही सेम सीन europe में भी था। ब्रिटेन में संपत्ति समृद्धि ब्रिटेन के भी एक छोटे से वर्ग के पास थी, और ब्रिटेन का वही छोटा सा वर्ग तो भारत आया। इसीलिए भारतीयों को केवल वही अंग्रेज दिखे जो सूट बूट पहने, जो मतलब कि जो कि एक, एक लग्जरियस लाइफस्टाइल जीते थे। भारत को केवल वही अंग्रेज दिखे, भारत को वो अंग्रेज नहीं दिखे जो ब्रिटेन में रहते थे, जो मजदूर थे, जो वहां पर मिलों में काम कर रहे थे, जो वहां की माइंस में काम कर रहे थे, जिनका एवरेज लाइफ स्पैन सत्रह साल था, वो तो दिखे ही नहीं भारतीयों को। और वो मजदूर और समाज का वो वर्ग अंग्रेजों ने दिखाया भी नहीं। क्यों? क्योंकि मैं आगे बताऊंगा रेशियल सुपीरियॉरिटी किस तरह एस्टेब्लिश की गई, एक बहुत बड़ा फैक्टर। ठीक है, तो भारतीयों के मन में, भारतीयों के दिमाग में एक असर डाला गया अंग्रेजों ने कि हम देखिए, हम जैसे हम यहां पर है ना, ऐसा ही europe है, सब वहां पर ऐसे ही है। लेकिन जब भारतीय europe जाते थे तब पता चलता था कि जैसी गरीबी भारत में है, जैसी गरीबी भारत के मजदूरों में है, वैसी गरीबी अंग्रेजी मजदूरों में भी है। यानी कि भारत में अगर पीजेंट्री क्लास है तो अंग्रेजों में भी पीजेंट्री क्लास है। यानी गोरी चमड़ी हो चाहे भूरी चमड़ी हो, समाज का वर्गीकरण, समाज में इकोनॉमिक डिस्ट्रीब्यूशन उसी तरीके का है जैसा भारत में वैसा europe में। भारत में रॉयल्टी है तो europe में भी रॉयल्टी थी, तो भारत की रॉयल्टी का सामना तो europe की रॉयल्टी कर ही नहीं सकती थी ना। भारत में मुगल बादशाह तख्तो तौस, मतलब सोने चांदी से जड़े हुए तख्तों में बैठते थे वो, ठीक है। तो धीरे धीरे उन्होंने भारत से लूटा है, वो उनका पूरा पूरी स्ट्रेटजी थी, उन्होंने सारा भारत से सामान जो है वो लूट कर ले गए। लेकिन, लेकिन ये कहना कि पूरा का पूरा europe और पूरी की पूरी इंग्लैंड की सोसाइटी समृद्ध थी, ये कहना बिल्कुल गलत रहेगा। वहां पर भी सर्टेन वन या टू परसेंट लोग जो हैं वो समृद्ध थे, और वही लोग जो हैं वो भारत आकर ट्रेड करके गए और भारतीयों को वही लोग दिखे। ठीक है, वैसे अंग्रेजी सेना भी आई, अंग्रेजी पीजेंट्री भी आई, गोरे सैनिक भी आए, लेकिन अंग्रेजों ने अपने उन गोरे सैनिकों का ख्याल रखा। ठीक है, अंग्रेजों ने भारत में भारतीय जनता से दूर रखा, इसलिए उन्होंने अपनी फैक्ट्रीज को फोर्टिफाई किया, इसीलिए अपनी पूरी जनता को फैक्ट्रीज के अंदर रखते थे। लेकिन पुर्तगालियों ने, मुझे आप बताएंगे पुर्तगाली किस गवर्नर ने यह खुला आदेश दिया था कि भारतीयों के साथ अपने, मतलब पुर्तगाली मेल्स जो हैं वो भारतीय वाइफ्स रखना शुरू करें? आप मुझे बताएंगे, मैंने ये क्लास में बताया है ये, ठीक है। पुर्तगाली मेल्स भारतीय वाइफ्स रखना शुरू करें और भारतीयकरण जो है वो, मतलब पुर्तगालियों का भारतीयकरण हो सका, भारतीयों के साथ मिक्स हुए पुर्तगाली, ठीक है। खैर, लेकिन जो ब्रिटिशर्स थे, they confined themselves in their factories और दे फ्राउंड कि हम भारतीयों के साथ जो है वो अपने ब्लड को मिक्स ना करें, ठीक है।
खैर आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट चीज। सो तीन चीजें आ गई, uninterrupted industrial raw material, access to market and access to cheap labour. ये तीनों चीजें अगर आपके पास हैं तो आपकी imperialism सरकार जो है वो जिंदाबाद है। और ये तीनों चीजें आपके पास कब आएंगी? जब आप कॉलोनी एस्टेब्लिश करेंगे, ठीक है। Now all these three aspects were addressed by the access of access of colonies, ठीक है, बिल्कुल। Once the colonies were subjugated politically, they could be forced to sign one-sided treaties granting the colonial powers unrestricted or duty-free access to their markets. Colonial शक्तियां क्या करती थी भारत में? सत्तावन की लड़ाई में, 1757 में क्या किया उन्होंने? प्लासी की लड़ाई में, ठीक है, बंगाल से, बंगाल को जो है वो अपने पहले इकोनॉमिकली अपने कंट्रोल में लिया, फिर 65 की ट्रीटी में बिहार, बंगाल, उड़ीसा की दीवानी अपने नाम लिखवा ली, तो सारा का सारा रेवेन्यू का इन्फ्लक्स किसे जाने लगा? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को। फिर उसके बाद 72 के बाद उन्होंने अपना पॉलिटिकल अधिकरण करना शुरू किया, ठीक है। तो यही उनका, यही, ये जो पॉलिसी उन्होंने भारत में अपनाई, इसी तरह की सिमिलर पॉलिसीज उन्होंने अफ्रीकन कॉलोनीज में भी, ठीक है, नॉर्थ अमेरिकन और सदर्न अमेरिकन कॉलोनीज में भी यही पॉलिसी अपनाई, ठीक है, साउथ ईस्ट एशिया, चाइना में भी यही पॉलिसी अपनाई उन्होंने कि इकोनॉमिक अधिकरण, पहले इकोनॉमिक शक्तियां जो है वो गेन करो और फिर पॉलिटिकल शक्तियां गेन करो, जिससे अनरिस्ट्रिक्टेड और duty free access to their market मिले। यानी जो कच्चा सामान पहले अंग्रेजों को खरीदना पड़ रहा था वो एज अ टैक्स क्यों ना वसूल कर लें वो, ठीक है, बिल्कुल सिंपल सा है ना। अगर आपको देखिए, एक जो पूंजीपति, एक जो पूंजीवाद है, जो मर्केंटाइल इकोनॉमी है, इनकी बेसिक फिलॉसफी क्या है बिजनेस को लेकर? Maximising the profit by minimising the investment, right. आप मिनिमम कैपिटल में मैक्सिमम प्रॉफिट निकाल के लाएं। तो अगर भारत से मैक्सिमम प्रॉफिट चाहिए उन्हें कच्चा सामान खरीदने में, तो पॉलिटिकल कंट्रोल करना उनके लिए स्वाभाविक बन जाता है अकॉर्डिंग टू देयर पॉलिसी, ठीक है। खैर नेक्स्ट चीज देखिएगा। सो ये पॉइंट देखिए, once the colony colonies were subjugated politically they could be forced to sign one sided treaties granting the colonial powers unrestricted और duty free access to their market. One sided treaties कर लेते हैं। 1765 की जो इलाहाबाद की ट्रीटी है वो वन साइडेड थी। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अवध के नवाब, बंगाल के नवाब को तो मार ही दिया था खैर, लेकिन अवध के नवाब और दिल्ली के मुगल सुल्तान सबको विवश किया था कि आपको हमारी बात माननी पड़ेगी, नहीं तो बहुत पीटेंगे फिर से हम तुम्हें। और अपनी इज्जत बचाने के चक्कर में, अपना थोड़ा सा पॉलिटिकल कंट्रोल बचाने के चक्कर में उन्हें दीवानी देनी पड़ी। So one sided treaties, subordinate alliances were one sided treaties, ठीक है, subsidiary alliances were one sided treaties. One sided treaties का कहने का मतलब कि फायदा ज्यादा से ज्यादा कॉलोनियल शक्ति को मिलता है, इंपीरियलिस्टिक शक्ति को मिलता है, ठीक है। खैर, now these products were prepared out of factories which were run by cheap laborers, again sourced from the colonies. Most of the time they were supposed They were out of huge slave trade racket which was being run across the world by colonial powers. देखिए कच्चा सामान, अब देखिए पहले कॉलोनी एस्टेब्लिश करी, पॉलिटिकल कंट्रोल ले लिया, कच्चा सामान छीन लिया जनता से, ठीक है। अब उस कच्चे सामान को प्रोसेस करके तैयार सामान भी तो बनाना है, प्रोडक्ट भी तो तैयार करना है। तो अब उस कच्चे सामान से प्रोडक्ट तैयार करने के लिए जो मशीनें लगाई हैं उनके लिए लेबर चाहिए। अब लेबर भी कहाँ से मिलेगा? लेबर भी उसी कॉलोनी से मिलेगा। सो उसी कॉलोनी से लेबर ले जाया गया, ठीक है, europe ले जाकर। अब मैं अकेली इंग्लैंड की बात नहीं कर रहा हूं, क्योंकि New Imperialism, क्योंकि पहले जो मैंने आपको कॉलोनियल imperialism बताया था, ठीक है, colonization या इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जो बताया था मैंने, वो europe में भी ब्रिटेन के सेंस में बता रहा था। Now new imperialism is not only concerned with Britain in Europe but also the also other emerging powers, other emerging imperialistic powers in Europe such as newly found unified nations of Germany and Italy, Russia और उसके अलावा लुथियानिया और मतलब पोलैंड, लुथियानिया, नीदरलैंड्स, बेंज, नीदरलैंड्स और डेनमार्क, ठीक है, ये सारी शक्तियां भी हैं। और जो पुराने खिलाड़ी हैं वो तो हैं ही, पुर्तगाल, स्पेन, फ्रांस और डच एंड ब्रिटेन, राइट। और उसके अलावा नॉर्थ अमेरिका में और एशिया में दूसरी शक्ति जापान, ये भी इंपीरियलिस्टिक एम्बिशंस अपने लेकर बैठे हुए हैं अब, ठीक है। सो यहां पर यह पॉइंट देखिएगा क्या कहता है कि अब उन लेबर्स को कहां से लेंगे? लेबर्स मिलेंगे स्लेव ट्रेड के रैकेट। अब स्लेव ट्रेड देखिए सारी चीजें कॉलोनी से ही लेकर आ रहे हैं, मतलब समझ रहे हैं ना, minimising the capital and maximising the profit. कच्चा माल भी कॉलोनी का, मान लीजिए africa की बात करें तो कच्चा माल भी africa का, ठीक है, मजदूर भी africa के, और लेकिन फैक्ट्रियां किसकी? फैक्ट्रियां europe की। और फिर बेचा भी जाएगा कहां पर? africa में ही, मार्केट भी africa, africa का, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, इकोनॉमिक कारणों में अगला पॉइंट देखिएगा। Now with the development of means of transportation in the form of roads, railways and steam boats, the colonizers had access to hitherto unexplored hinterlands of these colonies, which they utilized in brutally exploiting the natural resources of the colonies. देखिए इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के साथ साथ रेलवे डेवलप हुआ, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के साथ साथ धीरे धीरे मोटराइज्ड मोटराइज्ड जो व्हीकल हैं वो आने लगे, गाड़ियों का जो है वो धीरे धीरे, मतलब पहले सबसे पहला पेटेंट, पेटेंट मर्सिडीज बेंज ने करवाया था, फिर धीरे धीरे गाड़ियां आने लगी। उसके अलावा रेलवेज सबसे ज्यादा, राइट। सो और स्टीम बोट्स बनने लगी। पहले जो सेल बोट्स हुआ करती थी जो कि मानसून के सहारे ही भारत में एंटर करते थे, अब स्टीम बोट्स आ गई तो पावर बोट्स आ गई। दैट मीन्स अब वो शक्ति से मतलब अटलांटिक पार कर सकते हैं, वो हिंद महासागर को पार कर सकते हैं अगेंस्ट द विंड्स, ठीक है। सो अब वो मौसम पर डिपेंडेंट नहीं रह गए कि भारत में वो तभी आएंगे जब मानसून की हवाएं चलेंगी, नहीं, ठीक है, आते मानसून के साथ आएंगे और जाते मानसून के साथ जाएंगे। स्टीम बोट्स ने स्पीड बढ़ा दी, ठीक है। खैर, लेकिन इन सब नए इनोवेशंस की वजह से हुआ क्या? अब देखिए, भारत में तो पॉलिटिकल अधिकरण अंग्रेजों ने कर ही लिया था, क्योंकि भारत पेनिनसुला है, नॉर्दर्न भारत जो मेनलैंड भारत है, ठीक है, मेनलैंड है इंडियन सब कॉन्टिनेंट का, वो पूरा का पूरा जो है वो ग्रीन बेल्ट है, चाहे वो सिंधु रिवर सिस्टम हो या सप्त सिंधु रिवर सिस्टम हो या गंगा रिवर सिस्टम हो, वहां से प्रोडक्शन निकल कर आ रहा है, तो वो पूरा का पूरा अंग्रेजों का सब्जुगेट करना ही था। जो पेनिनसुलर इंडिया है उसके पोर्ट सिटीज को तो कंट्रोल में करना ही था, और पोर्ट सिटीज को आपस में कनेक्ट करने के लिए मेनलैंड को कंट्रोल में करना ही था, ठीक है। फिर उसके बाद उन्होंने रेलवेज बिछाई, तो बंगाल को बंबई से कनेक्ट किया, ठीक है, दिल्ली को उन्होंने मद्रास से कनेक्ट किया। इससे हुआ क्या? इससे ट्रांसपोर्टेशन बढ़ गया और ट्रेड में और जो है वो बूम आया, ठीक है। लेकिन, लेकिन africa की अगर बात करें, अफ्रीकन पेनिनसुला की अगर बात करें, तो मैंने आपको बताया था कि शुरुआत में उन्होंने केवल कोस्टल रीजन को कॉलोनाइज किया और वहां पर जो ट्राइब्स थी उनको हथियार प्रोवाइड किए। उन ट्राइब्स ने मेनलैंड africa की ट्राइब्स को हराया और मेनलैंड africa की ट्राइब्स को, ट्राइब्स के लोगों को बंदी बनाकर अंग्रेजों को बेचा, ठीक है, ये खेल चला वहां पर। लेकिन धीरे-धीरे मोटराइज्ड, मोटराइज्ड व्हीकल्स के आने के बाद, रेलवेज के आने के बाद, धीरे-धीरे अंग्रेजों ने मेनलैंड africa को भी कॉलोनाइज करना शुरू किया, जो कि पहले उनके लिए मुमकिन नहीं था, ठीक है। इससे उनको नए जो है वो, क्योंकि देखिए होड़ बढ़ गई ना, अब प्रोडक्शन बढ़ाने की होड़ बढ़ गई, क्योंकि इवन सबको पता था, यूरोपियन शक्तियों को पता था कि एक समय ऐसा आएगा कि सभी इतने शक्तिशाली हो जाएंगे कि युद्ध छिड़ेगा ही छिड़ेगा। जैसे अमेरिकन रेवोल्यूशन में मैंने आपको बताया था ना, लिंकन या और जो डेमोक्रेटिक या रिपब्लिक या जो यूनियनिस्ट लीडर्स थे वो जानते थे कि एक ना एक समय ऐसा आएगा कि सदन, सदर्नर्स के साथ हमारा कॉन्फ्लिक्ट होगा ही होगा, ठीक है। सो यहां पर भी new order versus old order लेकर आते हैं, देखिए कैसे। सो जो ओल्ड ऑर्डर है वो क्या है, वो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से पहले, या इस तरह कहा जाए कि अगर ब्रिटेन में ही केवल इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन है तो ब्रिटेन ही डोमिनेट कर रहा है मार्केट्स को। और न्यू ऑर्डर क्या है कि यूरोपियन शक्तियां, यूएस और जापान भी अब इंडस्ट्रियली रेवोल्यूशनाइज कर चुका है अपने आप को, और अब ये भी कॉलोनीज जो हैं वो अपने एक्सपेंड करने में लगे हुए हैं। तो कॉल-, जो कॉलोनियल शक्तियां हैं, जो इंपीरियलिस्टिक शक्तियां, उनमें कंपटीशन बढ़ गया कि कौन ज्यादा से ज्यादा कॉलोनीज एक्वायर करेगा। और अगर कंपटीशन है तो एक ना एक समय ऐसा आएगा कि वो कंपटीशन will lead to war, और and war is inevitable because war is again good for business if your business is war itself.
ठीक है, वॉर इनेविटेबल इसलिए भी हो गया इन कॉलोनियल, इन इंपीरियलिस्टिक शक्तियों के बीच में, क्योंकि उस युद्ध में, उस लंबे चलने वाले युद्ध में जो नए व्यापार उठ खड़े होते हैं, ठीक है, क्योंकि युद्ध में हथियार बनाने पड़ते हैं, युद्ध में मेडिकल सप्लाईज का बिजनेस खुल जाता है, युद्ध में ट्रांसपोर्टेशन का सिस्टम जो है वो डेवलप हो जाता है, कम्युनिकेशन का टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट होता है बहुत सारे। सो युद्ध बहुत फेवर करता है इंपीरियलिस्टिक सरकारों को, लेकिन जो नेटिव जो बिजनेस है उनको बर्बाद कर देता है युद्ध, ठीक है। So everybody knew that war जो है वो इनेविटेबल है, एक ना एक टाइम ऐसा आएगा कि युद्ध छिड़ेगा ही एक बड़े लेवल का, ठीक है। उस वो बड़े लेवल का युद्ध आने से पहले छोटे-छोटे युद्ध जो है वो करवाए गए ताकि आ, मतलब अपने जो भी इकोनॉमिक इंटरेस्ट है उनको पूरा किया जा सके, ठीक है। कॉलोनियल शक्तियों में आपस में युद्ध हुए, मैं आपको बताऊंगा ओपियम वॉर्स वगैरह क्या हैं। लेकिन देखिए, तो जो कॉलोनियल शक्तियां हैं उनको पता था कि युद्ध छिड़ेगा बड़े लेवल पर, आना ही आना है युद्ध, तो जल्दी से जल्दी जल्दी पहले ज्यादा से ज्यादा कॉलोनीज को अपने कंट्रोल में ले लिया जाए। वो जो बड़ा युद्ध है वो है हमारा प्रथम विश्व युद्ध, ठीक है। तो ये मत सोचिएगा कि प्रथम विश्व युद्ध, अब देखिए जो मेन स्ट्रीम मीडिया या जो आम जनता को बताया जाने वाला इतिहास है ना, मैंने बोला ना, मैंने एक सेशन में पहले भी कभी जिक्र किया था, ये एक बहुत बड़े टीचर एक हैं इतिहास के, उनका ये कहना है, और ये बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल ऑब्वियस है, कॉमन सेंस होनी चाहिए लोगों में, कि दो तरह का इतिहास होता है। एक वो इतिहास जो आम जनता को बताया जाता है, ठीक है, ताकि जो रूलिंग क्लास है, जो एलीट क्लास है, वो आम जनता को कंफ्यूज रख सकें। जो वेल्दी वन परसेंट है इस दुनिया के, जो इस पूरी दुनिया के सभी बड़े बिजनेसेस पर जिन्होंने मोनोपोलाइज, मोनोपोली एस्टेब्लिश कर रखी है, वो एक वो एक उन्होंने जो इतिहास का वर्जन क्रिएट कर रखा है वो जो आम जनता को पता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कहूं कि जो लड़े हुए हैं आपस में औरंगजेब वर्सेस शिवाजी, ठीक है, जो अभी भी औरंगजेब वर्सेस शिवाजी को हिंदू और मुस्लिम के युद्ध की तरह देखते हैं, ठीक है, जो ब्रिटिशर्स वर्सेस भारतीय सरकारों को अंग्रेज और भारतीयों के बीच में, और क्रिश्चियन और अगर ब्रिटेन में जो बैठे हैं, ठीक है, मैं केवल भारत नहीं है, मैं europe, europe वासियों की बात कर रहा हूं, जो भारत में स्ट्रगल चला अंग्रेजों और भारतीयों के बीच में, उन, उस स्ट्रगल को उन्होंने क्रिश्चियनिटी वर्सेस इस्लाम और क्रिश्चियनिटी वर्सेस हिंदुइज्म को, हिंदुइज्म की तरह देखा, या उनको वैसा वर्जन अवेलेबल है। तो आम जनता को जो इतिहास दिखाया जाता है, प्लस जो रूलिंग क्लासेस हैं, जो गवर्नमेंट्स हैं, जो एलिट्स हैं, जो एरिस्टोक्रेट्स हैं, एक उन्होंने जो इतिहास का वर्जन समझा है, उन्होंने, उन्होंने जो इतिहास का वर्जन समझा है, वो जो जानते हैं कि Shivaji was a emperor, Shivaji was himself a ruler and Aurangzeb was a emperor. तो एक बड़े एम्परर और एक रूलर के बीच में जो युद्ध है, ओल्ड ऑर्डर मुगल शक्ति, ठीक है, और नया ऑर्डर मराठा, ओल्ड ऑर्डर और नए ऑर्डर में जो कॉन्फ्लिक्ट है, राइट। ये इनेविटेबल है, ये कॉन्फ्लिक्ट होते ही हैं। तो जो रूलर्स के बीच में, तो मैंने बोला ना history के दो अलग-अलग वर्जन हैं, तो आपको जो आम जनता वाला वर्जन है ना उसको इग्नोर करना है, क्योंकि आम जनता वाला वर्जन है वो, वो पॉलिटिकली मैनिपुलेटेड होता है, वो पॉलिटिकली मोटिवेटेड होता है, ठीक है। हमें जो कमीशन में लिख के आना होता है ना, आपको कमीशन जो ढूंढ रहा है आपके अंदर जो समझदारी, वो ये है कि क्या आप एलीट्स का वर्जन समझ सके इतिहास का, क्या आपने इतिहास में से चीजें सीखनी शुरू करी, क्या आपने द वेरी इतिहास में एक बिल्कुल बेसिक चीज समझी कि इतिहास का ही इस्तेमाल एज अ पॉलिटिकल वेपन किया जाता है। इसीलिए सवालों को क्रिटिकली एनालाइज करने के लिए कहा जाता है, ठीक है, ताकि केवल आप एक ही डायरेक्शन में ना सोचें, आप क्रिटिकली एनालाइज करें, आप प्रोज एंड कॉन्स नापना सीखें, आप मनु, आप देखें कि किसके क्या, अगर कोई भी एक पॉलिटिकल मैटर है तो वहां पर जो भी दोनों, दो अपोजिंग या दो से ज्यादा पार्टियां हैं उनके क्या-क्या मोटिवेशंस हैं, एम्बिशंस क्या हैं, उनके बैकग्राउंड्स क्या हैं, तो क्रिटिकली एनालाइज करने, इसलिए जो है वो उम्मीद रखता है कमीशन आप, आपसे कि आपको क्रिटिकल एनालिसिस करना आता होगा, ठीक है। सो खैर, इसीलिए मैं बार-बार बोलता हूं आपको कि सोचना शुरू कीजिए, अपने आप को अंधकार से बाहर निकालिए। अगर आप अभी भी वहीं फंसे हुए हैं तो फिर कमीशन का एग्जामिनेशन निकालने से आप बहुत दूर हैं, और इग्नोर कीजिए, ठीक है। अगर कोई व्यक्ति किसी भी नेशनैलिटी का हो, ठीक है, कहीं का भी हो, कोई भी व्यक्ति अगर आपको ऐसा लगे कि भ्रम फैला रहा है, अगर मतलब धर्म के नाम पे उल्टी सीधे बातें बोल रहा है, तो इग्नोर कर दो, उल-, उलझो मत, ठीक है, बहस में उलझो मत। ट्विटर वगैरह से, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे जो उल्टी सीधी बहस होती है ना, इनसे दूर रहा करो। समय वेस्ट होता है। जो समय आप, जो एनर्जी अपनी दूसरे लोगों को कन्विंस करने में लगाएंगे, वो एनर्जी आप पढ़ने में लगाइए और एग्जामिनेशन में बेटर स्कोर कीजिए, ठीक है। एक लेवल ऑफ अथॉरिटी पे पहुंच जाइए, फिर उसके बाद आप समझाइए, ठीक है। एक आप आईएएस अफसर बनिए या आप किसी भी गवर्नमेंट सर्विस को ज्वाइन कीजिए, आपकी बात में वजन आएगा, ठीक है। आपकी बात में वजन आए, फिर कोई प्लेटफॉर्म पकड़िए और फिर समझाइए लोगों को, कोई नहीं रोकेगा आपको, ठीक है। एज अ आम जनता अगर आप बोलेंगे तो कोई नहीं मानेगा आपकी बात, ठीक है। तो अपने आप को दूर रखिए साइबर बुलिंग से और साइबर कॉन्फ्लिक्ट से, ठीक है। इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे मैं देखता हूँ, मैंने मतलब छोड़ दिया ये ट्विटर वगैरह, ठीक है। तो बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर अपना इंस्टा हैंडल दो, अपना फेसबुक हैंडल दो, ये सब मैं नहीं करता हूँ। सोशल मीडिया दूर रहता हूँ मैं बिल्कुल, बहुत कम, ठीक है, बहुत कम है। खाली ये देखने के लिए कि मेरे फ्रेंड्स और फैमिली जो है वो क्या एक्टिविटी चल रही है उनकी, अदरवाइज मैं देखते ही पता चल जाता है सब, सब प्रोपेगेंडा चल रहा है वहाँ पे। आप मान सकते हैं ऑनलाइन जो है वो मैक्सिमम इंफॉर्मेशन प्रोपेगेंडाइज्ड है, ठीक है। केवल भारत की बात नहीं कर रहा हूं मैं, ग्लोबल लेवल पर मैंने बोला ना, ग्लोबल लेवल पर सोचिए, रीजनल नहीं। नाउ आगे बढ़ते हैं।
सो, पहला पॉइंट हम देख रहे थे, so with the development of means of transportation in the form of roads, railways and steam boats, the colonizers had access to the hitherto unexplored hinterlands of these colonies, which they utilized in brutally exploiting the natural resources of the colonies. They brutally exploited. Bharat में इतना जंगल साफ कर दिया गया, लेकिन आज़ादी के बाद भी भारतीय सरकार ने बहुत जंगल साफ किए, ठीक है, इसलिए अंग्रेजों को मैं ज़्यादा ब्लेम नहीं दूंगा कि उन्होंने ज़्यादा जंगल साफ किया है। भारतीयों ने भी बहुत जंगल साफ किया और ज़रूरत भी थी, इकोनॉमी को रिवाइव करना था, तो डेस्परेट स्टेप्स उठाए गए, ठीक है। तो नेहरू सरकार को लेकर ना बहुत लोग बोलते हैं कि ये, ये गलतियां हैं, वो गलतियां करी नेहरू जी ने। समस्या ये है कि वो उनके पास प्रेसिडेंस नहीं थी, वो पहले नेता थे, ठीक है। सो जो पहला नेता था उसको एक्सपेरिमेंट करने पड़े, और भारत जैसा नेशन जिस मल-, मल्टी एथनिक मल्टी कल्चरल है, सो बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स उन्होंने जो करे हैं, उन्होंने अपना अच्छा असर बुरा असर कई दशकों बाद दिखाया, ठीक है। तो कई चीज़ें सही भी हुई, कई चीज़ें गलत भी हुई। तो पोस्ट इंडिपेंडेंस जब मैं आपको जो नेहरूियन सरकार है उनके बारे में जब हम पढ़ेंगे शुरुआती 14 ईयर्स, ठीक है, 50 से 64, तो हम जस्टिफाई, जस्टिफिकेशन जो है वो करेंगे नेहरू जी के साथ भी, ठीक है, समझेंगे कहाँ सही थे कहाँ गलत थे, अ, भविष्य में क्या असर है और किस तरह प्रेजेंट सरकारें उनसे सीख ले सकती हैं, ठीक है, और क्या चीज़ें नहीं सीखनी चाहिए। खैर आगे बढ़ते हैं। Now the industrial revolution had not reach to the, had not reach to countries of Asia and Africa, these countries became prime targets of imperialism. अब एक और पॉइंट ये है कि यूरोपियन शक्तियों ने इतनी आसानी से एशियन अफ्रीकन कंट्रीज को कॉलोनाइज क्यों कर लिया? कारण है कि एशियन और अफ्रीकन कंट्रीज में पहुंचा ही नहीं क्या इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। देखिए ब्रिटेन में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया और ब्रिटेन से europe में फैला। ब्रिटेन की कॉलोनी यूएस में थी, इसीलिए ब्रिटेन से नॉर्थ अमेरिका में भी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ। ब्रिटेन और फ्रांस जो है वो पैसिफिक पार करके या जो साउथ ईस्ट एशिया है वहां से घूम के अगर वो ताइवान और जापान तक पहुंच रहे हैं तो जापान में भी उन्होंने अपनी कॉलोनीज एस्टेब्लिश करी, तो जापान में भी इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ गया। So Japan was the only Asian country, if we do not consider Russia to be an Asian at that point, because Russia अपने आप को एशियन कंट्री नहीं मानता था, रशिया कहता था हम यूरोपियन है, क्योंकि उनके डिसेंडेंट्स वही है, राइट, वो सिमिलर वही फैमिली से बिलोंग करते हैं, इसलिए they consider themselves to be Europeans. But अगर हम ये कंसीडर करें तो एशिया, एशिया में पहली कंट्री थी जापान जिसने अपने आप को इंडस्ट्रियली रेवोल्यूशनाइज किया। तो जापान ही क्यों कर पाया? कारण यह है कि जापान का ब्रिटेन के साथ जो है वो क्लोज रिलेशन हो गया था और अच्छी डील वहां पर मिल गई थी उन्हें, ठीक है, ब्रिटिशर्स को, क्योंकि ब्रिटिशर्स ही वही, ब्रिटिशर्स ही वो अकेली शक्तियां नहीं है जो जापान को पूरी तरह से कॉलोनाइज नहीं कर सके। मंगोल्स ने बहुत कोशिश करी, चाइना की अलग-अलग डायनेस्टीज ने जापान को कंट्रोल करने की बहुत कोशिश करी, लेकिन जापान के लोगों में वो सेल्फ डिसिप्लिन है कि वो बिके नहीं किसी के आगे, ठीक है। खैर उनके, उनकी बढ़ाई में बहुत कुछ बातें बोली जा सकती हैं, लेकिन उनके अपने लिमिटेशंस भी थे। जापान का कभी इतिहास पढ़ाऊंगा तो उसमें आपको डिटेल में बताऊंगा कि क्या पॉजिटिव चीजें थी, क्या नेगेटिव चीजें थी, लेकिन आप ओवरऑल कह सकते हैं कि जो ब्रिटेन की शक्तियां हैं वो पूरी तरीके से कॉलोनाइज करने में नाकामयाब रही। वहां के जो राजा हैं वो जल्दी पकड़ गए नब्ज। एक सबसे बड़ा फायदा ये हुआ कि जापान के जो सारे जितने भी फ्यूडल लॉर्ड्स थे ना, जापान में भी फ्यूडलिज्म था, लेकिन जापान के जो फ्यूडल लॉर्ड्स थे ना वो उनके राजा के अंदर रहते थे, ठीक है। उनको ये कलेक्टिव भावना थी कि हम देखो फ्यूडल लॉर्ड्स हैं तो वो कई जगहों पर राजा से मजबूत थे, लेकिन जो अंतिम अथॉरिटी थी वो राजा थी, वो राजा की बात मानते थे अपने ईगो को सप्रेस करके। दिस वाज देयर ग्रेट, एक ग्रेटनेस आप मान सकते हैं उसमें। लेकिन इन काउंसिल पॉलिटिक्स वहां चलती थी, लेकिन अंत में उनका राजा समझदार था, ठीक है, और उनके प्राइम मिनिस्टर्स वगैरह समझदार थे। उन्होंने अंग्रेजों की चालें समझ ली और अंग्रेजों को पूरी तरह से कॉलोनाइज नहीं करने दिया, बल्कि उनके साथ टाई अप किया, उनकी, उनकी टेक्नोलॉजी को इंपोर्ट किया और अपने आप को रेवोल्यूशनाइज कर दिया, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ले आए, जो कि भारत नहीं कर सका। क्यों? क्योंकि भारत के जो शासक थे वो बटे हुए थे। जापान पूरा का पूरा एक डायनेस्टी के अंदर था, ठीक है। जापान का इतिहास बताऊंगा तो कीडो डायनेस्टी के बारे में समझाऊंगा आपको मैं, और जो फ्यूडल लॉर्ड्स हैं, सामुराइज वगैरह, उन सब के बारे में आपको डिटेल में समझाऊंगा, ठीक है। सिमिलरली जो चाइना है वो उसका जो मेनलैंड हिस्सा है वो एक डायनेस्टी के अंदर था, लेकिन भारत का जो मुगल साम्राज्य था वो धीरे-धीरे टूट गया था जब अंग्रेजों ने भारत को कॉलोनाइज किया पॉलिटिकली। और भारत की अन्य बहुत सारी समस्याएं हैं। ज्योग्राफिकली भारत जो है वो, अ, बटा हुआ है, जो नॉ-, जो नॉर्दर्न है और सदर्न है वो कल्चरली टूटे हुए हैं। China was culturally similar, Japan was culturally और लैंग्वेज के हिसाब से सिमिलर है। भारत में उत्तर भारत की भाषाएं अलग, विंध्य रेंज की अलग, और फिर दक्कन में जाएंगे और अलग, दक्षिण भारत में पहुंचेंगे तो बिल्कुल ही अलग चेंज हो जाती हैं। तो geographical as well as cultural factors बहुत सारे हैं, पॉलिटिकल, सोशल, आइडियोलॉजिकल भी हैं, लेकिन ज्योग्राफिकल और कल्चरल फैक्टर, फैक्टर्स को मैं काफ़ी बड़ा कारण मानता हूं जो भारत में एकता क्रिएट नहीं होने देते हैं, जिसके तहत अंग्रेजों को कॉलोनाइज करना भारत को आसान रहा, जापान को वो कॉलोनाइज नहीं कर सके आसानी से। इसीलिए Japan was the first, first Asian country who get revolutionise industrially, right.
सो खैर, सो इंडस्ट पॉइंट ये है, the basic point is this that the industrial revolution had not reached to countries of Asia and Africa. Asia और africa में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन नहीं आया क्योंकि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आने का नहीं है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आने देने का है, यानी कि यूरोपियन शक्तियां जहां परमिट करेंगी वही इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आएगा। Industrial revolution was natural to Britain, ठीक है, उन्हें पता भी नहीं था कि वहां पर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आ गया है, लेकिन ब्रिटेन लेट नीदरलैंड्स और प्रूशिया और हंगरी और Bavaria to have some of their industrial technologies, ठीक है। Industrialisation was lent to US, right, industrialisation equipment जो टेक्नोलॉजी है वो यूएस को दी गई। africa और इंडिया में उन्होंने अलाउ ही नहीं किया। अब ऐसा तो है नहीं कि भारतीयों के पास दिमाग नहीं था या वो टेक्नोलॉजी चोरी करके नहीं कर सकते थे इंस्टॉल, लेकिन अंग्रेजों का ही पॉलिटिकल कंट्रोल है, यूरोपियंस का पूरे africa में पॉलिटिकल कंट्रोल है, तो वो ऐसी इंडस्ट्रीज एस्टेब्लिश होने ही नहीं दे रहे। फिर आप कहेंगे कि कॉटन मिल्स थे बॉम्बे में, भारत में भी तो इंडस्ट्रीज थी, लेकिन जवाब यह है कि जो इंडस्ट्रीज भारत में एस्टेब्लिश हुई भी late nineteenth and early twentieth century में, वो क्या थी? वो थे सप्लीमेंट्री टू ब्रिटिश, ब्रिटेन में जो इंडस्ट्रीज थे उनके सप्लीमेंट्री थे। दैट मींस भारत से कॉटन तैयार करके कॉटन से कपड़े के रोल तैयार करने का काम करते थे केवल वो। उस कपड़े के रोल को एक्सपोर्ट किया जाता था भारत से ब्रिटेन, और ब्रिटेन में उस कपड़े के रोल से वेरेबल्स बनते थे जो कि फिर भारत में इंपोर्ट करके बेचे जाते थे, ठीक है। सो दैट मीन्स जो इंडस्ट्रीज एशिया या africa में एस्टेब्लिश हुई भी वो यूरोपियन इंडस्ट्रीज को सप्लीमेंट करने के लिए, और जो कि कॉलोनियल इंपेरियलिस्टिक शक्तियों के कंट्रोल में ही रही, ठीक है। सो नाउ ये हम समझ गए कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन कहां नहीं आ सका, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन नहीं आ सका आपकी कॉलोनीज में, राइट, africa और एशिया की। Now all these factors cumulatively contributed to make their products cheaper so they can compete with those of the other European players who were in the market employing the same strategy. Now North America, South America में ब्रिटेन, फ्रांस, पोर्टुगल, फ्रेंच जो है वो कॉलोनीज थी, और फिर बाद में नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका में जो है वो अपने अपने उन्होंने अपने आप को आज़ाद कर लिया, ठीक है। लेकिन इंपीरियलिस्टिक शक्तियों में वो भी बदले रहे। अब africa में डचिस की भी, जर्मन की भी, इटालियन की भी, ब्रिटेन की भी, फ्रांस की भी, पुर्तगाल की, सब की जो है वो कॉलोनीज हैं। भारत में अंग्रेजों की कॉलोनी, ठीक है, साउथ ईस्ट एशिया में सभी यूरोपियन शक्तियों की कॉलोनी। तो ये कर क्या रहे हैं वहां पे? ये colonization करने की वजह से उनको क्या मिल रहा है? Cheap labour, cheap raw material और अवेलेबल मार्केट, ठीक है, जिससे उनका प्रोडक्ट जो है वो बहुत सस्ते में तैयार हो जा रहा है। और क्योंकि देखिए प्रोडक्ट सस्ते में तैयार करने की जरूरत क्यों है? क्योंकि सभी प्रोडक्ट, सभी यूरोपियन शक्तियां जो है वो सस्ते में तैयार कर रही हैं प्रोडक्ट। पहले केवल ब्रिटेन कर रहा था, फ्रांस करा, स्पेन किया, पुर्तगाल किया, अब Germany, Italy, Netherland, Belgium, Luxembourg, ये सब उतर गए धीरे धीरे, ठीक है। सो सभी यूरोपियन शक्तियों को अपने प्रोडक्ट को सस्ते से सस्ता रखना है। और उधर यूएस भी आ गया खेल में, जापान भी आ गया, रशिया भी उतर गए।
ठीक है, सो प्रोडक्ट को सस्ता करने के चक्कर में उन्हें कॉलोनीज को एक्सपेंड करना पड़ा। ठीक है, और जो एग्जिस्टिंग, ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कॉलोनीज हैं, नॉट जस्ट कॉलोनियल एक्सपेंशन किया, लेकिन जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कॉलोनीज हैं उन पे अपना ऑपरेशन बढ़ाया उन्होंने, उन पे अपना कॉलोनियल जो कैरेक्टर है उसको और डेंस किया। ठीक है, नेक्स्ट चीज देखिएगा, This cutting edge competition between these powers could be trumped if a particular player had duty free access to a country's market, while others had to pay an arbitrary amount of duties specifically calibrated to drive these players out of the market. French को भारत से क्यों निकाला गया? ठीक है, और फिर फ्रेंच को कुछ कॉलोनीज, देखिए अंग्रेज अगर चाहते तो फ्रेंच को कोई कॉलोनी नहीं देते, लेकिन कर्नाटिक वॉर्स में हराने के बाद फ्रेंच को कुछ कॉलोनीज दे दी गई, कुछ जो है वो पोर्ट सिटी दे दी गई, पॉलिटिकल शक्तियां छीन ली गई, लेकिन ट्रेड करने के हक दे दिए गए। ठीक है, इससे हुआ क्या? इससे हुआ ये कि भारत से कच्चा सामान अब फ्रेंच को खरीदना पड़ा, जो पहले वो वसूल कर रहे थे टैक्स के तौर पे, अब वो खरीद रहे थे और अंग्रेज वसूल कर रहे थे। तो वही सेम सामान जो फ्रेंच खरीद रहे हैं और अंग्रेज टैक्स की तरह ले रहे हैं, तो लागत किसको पड़ गई? फ्रेंच को। तो फ्रेंच का जो फाइनल प्रोडक्ट होगा वो क्या होगा? वो महंगा होगा। और अगर उनको कॉस्ट को मैच करना है अंग्रेजों के साथ तो अपनी क्वालिटी को घटाना पड़ेगा। सो दैट मीन्स अंग्रेजों का सामान सस्ता भी है और बेटर क्वालिटी का भी है एज कंपेयर टू फ्रेंच। समझ आया आपको? ठीक है, ये खेल चल रहा था यहां पे। Now next is therefore in the context of such an economic environment wherein the domestic market was very small and very very much already saturated, the only way to get rich was by political subjugating other countries also has to increase one's wealth over and above the others. So ये सारे कारणों को जोड़ दो, ठीक है। अब आप अंत में बोल सकते हैं कि मैक्सिमम मुनाफा कब आएगा, जब आप इकोनॉमिक ही नहीं पॉलिटिकल कंट्रोल भी करें, ठीक है। यानी कि बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी से काम नहीं चलेगा, निजामियत भी अपने हाथ में लेनी ही पड़ेगी, ठीक है। हेंस द New Imperialism. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, this generated wealth was further utilised in improving the military capabilities which was thereafter employed in satisfying even more imperialistic ambitions, thereby creating a self-sustaining life, uh, so not life cycle but self-sustaining cycle of growth and expansion, all of which was driven by engine of imperialism. देखिए, पॉलिटिकल कंट्रोल लिया, प्रोडक्शन बढ़ गई, प्रोडक्शन बढ़ गई, मुनाफा बढ़ गया, मुनाफा बढ़ गया तो मिलिट्री स्ट्रेंथ बढ़ गई, मिलिट्री स्ट्रेंथ बढ़ गई तो और कॉलोनीज एक्वायर कर ली, और कॉलोनी एक्वायर कर ली पॉलिटिकली तो और मुनाफा बढ़ गया, और मुनाफा बढ़ गया तो और मिलिट्री स्ट्रेंथ बढ़ गई, और उसके अलावा और कॉलोनी स्टेब्लिश कर ली। तो वही हुआ ना, बंगाल की दीवानी मिली, मिलिट्री स्ट्रेंथ बढ़ गई, बुंदेलखंड कंट्रोल कर लिया, बुंदेलखंड मिल गया, मिलिट्री स्ट्रेंथ बढ़ गई, हैदराबाद को कंट्रोल कर लिया, सरकार को कंट्रोल कर लिया, मराठा रीजन को कंट्रोल कर लिया, राजपूताना को कंट्रोल कर लिया, ठीक है, जाटों के, सिखों के, मुगलों के, रुहेलों के एरिया को कंट्रोल कर लिया, फिर ऊपर पहाड़ियों के एरिया को कंट्रोल कर लिया, ठीक है, सिखों के एरिया को कंट्रोल कर लिया और फिर अफगानों के एरिया को कंट्रोल कर लिया। तो ये साइकिल है, ये एक साइकिल चलता जाता है और ये अपने आप को सेल्फ प्रिजर्विंग साइकिल है। दैट मीन्स अगर एक बार आप इस साइकिल में डल गए तो ये आपको प्रोग्रेशन की तरफ ही ले जाएगी। समझ रहे हैं आप? खैर नेक्स्ट देखिएगा, and the engine of this cycle is imperialism. Therefore the, therefore the more a imperialistic country is, the bigger empire it builds for itself and greater military power it becomes, which in turn helps it to become more imperialistic and so on. तो ये चीज मैंने आपको बता दी। Now imperialistic या imperialist countries took over some places in Asia and Africa because of their military और strategic importance. देखिए अब मैंने आपको बताया ना, भारत में, भारत की अगर कॉलोनी को प्रिजर्व करके रखना है तो अरेबियन, ईडन, यमन की कॉलोनी आपके कंट्रोल में होनी चाहिए, ताकि पर्शियन गल्फ और रेड सी के अंदर जो ट्रेड हो रहा है उसको आप मैंडेट कर सकें। ठीक है, पॉइंट देखिएगा। For example England needed Port Said, Said नहीं पढ़ते हैं, सैयद पढ़ेंगे इसे, Aden, Hong Kong, Singapore and Cyprus या Cyprus, not to protect England but to protect her conquered lands and trade route to India for rival nations, from rival nations. ठीक है, तो पोर्ट सैड है आपका सुएज कैनाल, जहां पर मेडिटेरेनियन में एंटर करती है तो वहां पर है पोर्ट सैयद। ठीक है, सैयद पढ़ते हैं इसे, सैड मत पढ़ लेना इसको, सैयद होगा ये। ठीक है, सैयद के अलग अलग जो है वो, अ, क्या बोलते हैं, अ, स्पेलिंग है, लेकिन एस ए आई डी को ऑल, अ, मतलब आप प्रोनाउंस कर सकते हैं सैयद। उसके अलावा चाइना में बिजनेस अपना ट्रेड चला रहे तो हांगकांग, ठीक है, रेड सी का ट्रेड जो है वो बढ़िया चलता रहे तो ईडन, रेड सी और पर्शियन गल्फ दोनों को लिए, दोनों के लिए ईडन जो है वो कंट्रोल में होना चाहिए। सिंगापुर अपने कंट्रोल में होना चाहिए ताकि बे ऑफ बंगाल से जो साउथ ईस्ट एशिया में ट्रेड हो रहा है उस पर जो है वो नजर रखी जा सके भारत से। तो ये अन्य छोटी-छोटी कॉलोनीज एस्टेब्लिश करी ताकि भारत से जो अंग्रेजों का ट्रेड है उसको प्रिजर्व किया जा सके, ना कि इंग्लैंड को। नेक्स्ट देखिएगा, at these places she, she who, British, Britain, right, established naval bases and coaling stations to strengthen her overseas power. Naval stations and coaling station, यानी कि जो शिप्स है ना, जो स्टीमर हैं, ठीक है, उनमें कोयला डालोगे तभी तो वो स्टीम प्रोड्यूस करेंगे, तभी तो उनके वो जो है वो बड़े-बड़े चक्के चलेंगे और वो पानी में चलेंगी, ठीक है। पावर बोट जो है, ठीक है, उनके जो प्रोपेलर्स हैं वो किससे चल रहे हैं, वो स्टीम पावर से चल रहे हैं, और स्टीम कैसे बन रही है, कोयले से बन रही है। तो यानी कि हिंद महासागर में, अटलांटिक महासागर में, ठीक है, साउथ ईस्ट एशिया के जितने भी सीज हैं, south, south east China, south China sea जो है, इन सब में जो है वो पोर्ट्स होने चाहिए अंग्रेजों के पास, पास जहां पर उनकी शिप्स को क्या मिल सके, कोयला मिल सके, ताकि उनका ट्रेड जो है वो अनइंटरप्टेड चलता रहे।
ठीक है। Now rival nations got similar bases everywhere, सबके थे, मॉरिशियस हो गया, यूनियन आइलैंड है ये फ्रांस का था, ठीक है, उसके अलावा ब्रिटेन के, स्पेन के, पुर्तगाल के, सबके इस तरह के छोटे छोटे आइलैंड्स पे कॉलोनीज थी। Acquiring a colony also had a chain reaction, that is, if a country acquired a colony, it needed another to protect it and so on. ठीक है, ये तो मैंने आपको बताया ही। अगर बंगाल आ गया तो अवध भी चाहिए, अवध आ गया तो दिल्ली भी चाहिए, दिल्ली आगरा भी चाहिए, दिल्ली आगरा आ गया तो अब पंजाब भी चाहिए, पंजाब आ गया तो अफगानिस्तान भी चाहिए। तो एक कॉलोनी को प्रोटेक्ट करने के लिए दूसरी कॉलोनी एस्टेब्लिश करना अनिवार्य हो जाता है। ठीक है, so it is a cycle. I hope आप इकोनॉमिक कारणों को समझ सके होंगे कि imperialism या जो कॉलोनियल imperialism है, and the second phase, second phase कब आया? After the, after industrial revolution ने हिट किया कहां पर? मेनलैंड europe में। और मेनलैंड europe में जब नई शक्तियां उभर कर आई इटली और जर्मनी के रूप में, और अन्य जो यूरोपियन शक्तियां उन्होंने भी कॉलोनीज, अ, colonisation शुरू किया, प्लस यूएसए और जापान ने भी colonisation शुरू किया, तो जो नया imperialism का खेल है वो समझ रहे हैं हम। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है extreme nationalism, pride and power. अगला कारण है New Imperialism आने का, वो है जितने भी इंपीरियलिस्टिक शक्तियां हैं उन लोगों में एक्सट्रीम नेशनलिज्म की भावना कूट कूट के भर देना। मैंने बोला ना, ब्रिटेन के लोग, दूरदृष्टि क्या है उनकी कि they do their offences in the name of their kings and queens. ठीक है, रोमन कैथोलिक चर्च का कंट्रोल इतना लंबा क्यों रहा? क्योंकि रोमन कैथोलिक चर्च ने जो होली रोमन एम्पायर एस्टेब्लिश किया ना, ठीक है, होली रोमन एम्पायर के जो राजा हैं उसको पोप ने जो है वो असा-, मतलब, अ, उसका कोरोनेशन किया था, इसीलिए होली रोमन एम्पायर के नाम से वो जाना गया। ये सब क्यों करते हैं? ताकि जनता को मोटिवेटेड रखा जा सके। ठीक है, मोहम्मद गौरी ने जिहाद का नारा क्यों लगवाया? क्योंकि सेना उसके पास कम थी, लेकिन दिल्ली उसे चाहिए थी, दिल्ली को उसे लूटना था, समझ रहे हैं आप, इसीलिए उसने जिहाद का नारा लगवाया। तो जितनी भी बड़ी इंपीरियलिस्टिक शक्तियां, चाहे वो एंशिएंट समय से हो, मेडाइवल से हो या अर्ली मॉडर्न या इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद की हैं, उन्होंने किसी ना किसी तरह के प्रोपेगेंडा जनरेट किए हैं ताकि आम जनता का उन्हें सपोर्ट मिले। अब आम जनता को वो एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, लेकिन स्टिल आम जनता को जोड़कर रखना है ताकि एक रेशियल सुपीरियॉरिटी की भावना europe में आ जाए, यूरोपियंस में आ जाए, ताकि जब वो अफ्रीकन्स और इंडियंस या साउथ ईस्ट एशियन को उनको जब एक्सप्लॉइट करें तो उनका कॉन्शियस जागे ना, उनके अंदर मानवता का भावना आए। इसीलिए नेशनलिज्म कूट कूट कर भरा जाना बहुत जरूरी था। आइए देखते हैं ये नेशनलिज्म कैसे भरा गया। नाउ पहला पॉइंट है the later part of the nineteen century was a period of intense nationalism. देखिए कैसे Germany and Italy had succeeded in becoming unified nation. Germany और इटली जो है वो इस नेशनलिज्म के भावना से ही यूनिफाई हुआ, और मैंने आपको बताया ही है कि europe में नेशनलिज्म का मतलब है एक ऐसा ज्योग्राफिकल रीजन जिसमें रहने वाले लोग सिमिलर कल्चर और हिस्टोरिकल बैकग्राउंड शेयर करते हो, ठीक है। और जर्मनी और इटली, जर्मन और इटली भाषाओं पर बेस्ड नेशन है। Similarly Portugal is of Portuguese, Spain is of Spanish speaking people, France is of French speaking people and Britain, England is of English speaking people, ठीक है। तो europe में जो राष्ट्र हैं वो भाषा कल्चर के हिसाब से बटे हैं, भारत नहीं है ऐसा। Hindustan is a multilingual multi ethnic society, ठीक है। ऑस्ट्रिया और हंगरी क्यों नहीं प्रूशिया के खिलाफ जो है वो जर्मनी को यूनिफाई कर सके? Because Austria and Hungary were, as the name suggest, Austro और हंगरी दो अलग भाषाएँ हैं, राइट। ऑस्ट्रिया की भाषा जर्मन है और हंगेरियन भाषा अलग है, right. So multi ethnicity unification of nation में आड़े आती ही है, बट स्टिल पटेल कामयाब रहे, ठीक है, भारत को यूनिफाई करने में। भारत आज तक यूनिफाइड है, ठीक है। खैर कुछ हिस्सा कश्मीर का छूट गया है हमसे और चाइना ने भी कुछ हिस्सा अपने कंट्रोल में ले लिया है, लेकिन आप मान सकते हैं कि वो भारत की फॉरेन पॉलिसी जब मैं समझाऊँगा ना, कोलेटरल समझाऊँगा, भारत में कहाँ कहाँ कॉम्प्रोमाइज़ किए, कहाँ पॉजिटिव प्रोग्रेसिव कदम भी रखे, कहाँ कॉम्प्रोमाइज़ किया भारत ने, तो इंडो साइनो वॉर और जो इकहत्तर की वॉर है पाकिस्तान के साथ, करगिल वगैरह समझाऊँगा जब, वहाँ पर डिस्कस करेंगे, अभी नहीं जाएँगे उस पूरे डिस्कशन में, ठीक है। बहुत इंटरेस्टिंग है मेरे लिए, बहुत टेम्पटिंग है, मुझे बहुत पसंद है वो टॉपिक्स, लेकिन मैं अपने अभी मैं टेम्प्ट नहीं होऊँगा उस फीलिंग से, मैं बाद में कभी एक्सप्लेन करूँगा उस चीज़ को, ठीक है। मुझे आप कमेंट में बताइएगा अगर आपको पढ़ना है करगिल वगैरह, तो ये युद्ध आपको मैं पढ़ाऊँगा। खैर, now nationalism in the late nineteen century came to be associated with chauvinism. Now chauvinism और नेशनलिज्म क्या होता है? शॉविनिज्म, देखिए नेशनलिज्म का मतलब होता है कि हमारा देश ही महान, मतलब हमारा देश जो है वो बहुत महान है, ठीक है, हम एक देश के वासी हैं, हमें अपने देश के लिए कुछ ना कुछ करना है, दिस इज नेशनलिज्म, राइट। हम सब जो है वो सिमिलर कल्चर फॉलो करते हैं, तो मैं अपने सब भाइयों के लिए अपने जीवन को डिवोट करने के लिए तैयार हूं, दिस इज नेशनलिज्म, राइट। हम जो सिमिलर कल्चर के लोग हैं, सिमिलर भाषा वाल बोलने वाले जो लोग हैं, मेरे जो, मेरी जो, अ, मेरे जो ट्राइबल डिसेंडेंसी है या मेरी जो लैंग्वेज बोलने वाले जो लोग हैं, मैं इनके लिए कुछ करूं, दिस इज नेशनलिज्म, राइट। लेकिन शॉविज्म क्या है कि मेरा जो नेशन है वो बेटर है, तुम्हारा जो है वो बेकार है। मेरी अगर गोरी चमड़ी है तो मैं महान हूं, तुम अगर भूरी चमड़ी के हो, काली चमड़ी के हो, तो तुम हमसे इंफीरियर हो। This is chauvinism. So nationalism कब शॉविज्म में बदल गया और कब जो लीडर्स हैं यूरोपियन उन्होंने प्रोपगेट किया, प्रमोट किया इस भावना को, ठीक है। उन्होंने ऐसे इंस्टीट्यूशंस europe में बनाए जो कि यूरोपियन लोगों को पढ़ा रहे थे कि आपकी गोरी चमड़ी होने की वजह से आप क्यों सुपीरियर हैं, ठीक है। Hence the glorification, hence the golden periods. और वही गोल्डन पीरियड वाली फिलॉसफी फिर भारतीय इतिहासकारों ने भी यूज करी, ठीक है, कि गोल्डन एज है, मतलब गोल्डन एज कहने की कोशिश करी, मतलब जो मुस्लिम डिसेंडेंट्स के जो इतिहासकार हैं उन्होंने जहांगीर के समय को या मुगलिया सल्तनत के समय के कई सारे पीरियड को गोल्डन एज कहने की कोशिश करी। फिर जो हिंदू इतिहासकार थे उन्होंने गुप्त पीरियड को गोल्डन एज कहने की कोशिश करी। ये अंग्रेजों से आया, यूरोपियन से आया। यूरोपियंस ने अपने ग्रीक और रोमन एम्पायर को गोल्डन एज बताने की कोशिश करी, ग्लोरियस रेवोल्यूशन कहा ब्रिटेन ने अपनी रेवोल्यूशन को, ठीक है। तो जनता में, अपनी जनता में ये अपने मतलब ग्लोरिफिकेशन की भावना डालने की कोशिश करी और वही पैटर्न फिर भारतीय इतिहासकारों ने भी फॉलो कर लिया, ठीक है, क्योंकि जनता को मोटिवेट करना था। उनके अपने अलग जो है वो मोटिव्स थे, अंग्रेजों के अपने अलग या यूरोपियंस के अपने अलग मोटिव्स थे, ठीक है। तो यूरोपियंस को nationalism as well as chauvinism की भावना जो है वो एस्टेब्लिश करनी थी, रेशियल सुपीरियॉरिटी जो है वो यूरोपियंस के अंदर एस्टेब्लिश करनी थी, क्योंकि अगर उनको africa के लोगों को ब्लैक कहना है, अगर africa के लोगों को अगर उन्हें निगर कहना है, ठीक है, तो उनको अपने लोगों को रेशियली सुपीरियर महसूस करवाना पड़ेगा। अगर उनको भारतीयों को रेशियली इंफीरियर घोषित करना है, अगर साउथ ईस्ट एशिया चाइनीज को अनसिविलाइज्ड रेशियली इंफीरियर बारबेरियंस घोषित करना है, तो अपनी जनता को अपना ग्लोरीफाइड इतिहास दिखाना पड़ेगा, अपनी ग्लोरीफाई अपनी ग्लोरीफाई करना पड़ेगा अपनी सोसाइटी को, अपनी रेशियल सुपीरियरिटी को, अपने गोरे रंग को, ठीक है। और वही उन्होंने किया भी। Many nations developed myth of their superiority over the people, ठीक है। रोमन एम्पायर और फिर देखिए रोमन एम्पायर को, रोमन थिंकर्स को, उसके अलावा रोमन फिलोसफर, ग्रीक फिलोसफर्स, इनको ग्लोरीफाई किया गया है। क्या फिलोसफर्स भारत में नहीं थे? ऋग्वेद में ऐसी ऐसी बातें लिखी हैं, अच्छे अच्छे फिलोसफर की आंखें खुल जाएं, ठीक है। भारत में कई ग्रंथ हैं, उनमें बहुत बेहतरीन बातें लिखी हैं। भारत में एक से एक ऐसे मिस्टिक साधु हुए हैं जिन्होंने बहुत बेहतरीन बातें कह के गए हैं वो। And same goes for China, same goes for Japan, same goes for South East Asia. Bharat से बुद्ध निकले, बुद्ध बहुत बेहतरीन बातें बोल के गए, ठीक है। सो दैट डजेंट मीन सिमिलर, यही सेम हालात जो हैं वो चाइना के भी रहे। तो इसका मतलब ये, सो पॉइंट मेरा ये है कि जो कॉन्शियसनेस है ना, तो अगर आपकी चेतना जाग रही है तो ऐसा नहीं है कि चेतना केवल europe में ही जागी, चेतना भारतीय लोगों की भी जागी, चेतना कॉन्शियसनेस में ग्रोथ जो है वो चाइनीज लोगों के भी आया, ठीक है। जो पुराने ट्राइब्स रहे सेंट्रल एशिया के, यहाँ पर भी कोई ना कोई जो है वो संत रहे होंगे इस तरह के। लेकिन यूरोपियंस ने अपने इतिहास को ग्लोरीफाई किया, जहां जहां पर उन्होंने कॉलोनाइज किया वहां वहां पर उन्होंने अपना इतिहास थोपा। उन्होंने कहा कि ग्रीक्स ने कैलकुलेशंस करे, चाइनीज ने भी तो करे। उन्होंने कहा कि ग्रीक्स ने मैथमेटिकल इतने जो है वो इन्वेंशंस करे, भारतीयों ने भी तो करे।
राइट। तो आज हमारे मन में ये है कि भारतीयों मतलब यूरोपियंस ने ये सारी जो है वो वेस्टर्न टेक्नोलॉजीज दी हैं, जबकि क्लियरली कहीं ना कहीं ये बात बोली जा सकती है कि भारतीय और चाइना से जो पुराना सिल्क रूट है ना, फारस, फारस के रास्ते जो europe पहुंचता था, ग्रीक पहुंचता था, सो चाइना और भारत से ही कहीं ना कहीं वो सब आइडियोलॉजीज europe में पहुंची हैं, ठीक है, और europe ने उन्हें इंप्लीमेंट किया है। इसका मतलब ये नहीं है कि europe ने पायनियर नहीं किया, बहुत सारी चीजों में europe ने भी पायनियर किया, ठीक है, पॉजिटिव चीजें वहां पर भी हैं, लेकिन ओवर ग्लोरिफिकेशन करा उन्होंने, ठीक है, ऐसी मिथ डेवलप करी अपनी सुपीरियरिटी घोषित करने के लिए, जो कि आज तक लागू है। आज तक लोगों के दिमाग में ये है, आज तक भारत में अगर कोई हम अंग्रेज देख लेते हैं तो धन्य हो जाते हैं। <laughs> मैंने कई जगहों पर देखा है, अपने खुद के, मेरे खुद के सर्कल में ऐसे लोग हैं जो बहुत सुपीरियर समझते हैं अभी भी। वो दिन ज़्यादा दूर नहीं था, आज से पाँच सात साल पहले, अब तो काफ़ी लोग अवेयर हो गए, लेकिन आज से पाँच साल पहले मैं कह सकता हूँ कि अमेरिका को हम बहुत ग्रेट कंट्री समझते थे, आज हम सब देख रहे हैं क्या हाल है अमेरिका का, हम असलियत जान रहे हैं, ठीक है। तो जो यूरोपियन शक्तियां हैं, जो अमेरिकन शक्तियां हैं, उन्होंने मीडिया को पहली बात तो पूरा हॉलीवुड, एच बी ओ वगैरह उन्हीं का ही है, ठीक है। ये पूरी जो ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स है, नेटफ्लिक्स वगैरह, ये दिखा रहे हैं कि किस तरह का सिस्टम है हमारा, राइट। तो जो टूरिस्ट, जो टूरिज्म सिटीज़ हैं उनकी अच्छी अच्छी पिक्चर्स दिखाना, स्लम ना दिखाना, ठीक है, हर जगह है स्लम। तो ये जो सच्चाई भारत में है ना, देखिए जो सिस्टम भारत में है ऐसा हर देश में है। भारत में ज़्यादा बुरा हाल क्यों है? क्योंकि जनता ज़्यादा है, सो कंसंट्रेशन ज़्यादा है, कंसंट्रेटेड है भारत में वही सारा सिस्टम। वही चीज़ पाकिस्तान में भी हो रही है, वही चीज़ अरेबिया में भी हो रही है। अब थोड़े थोड़े फैक्टर्स अलग हो सकते हैं, धार्मिक सोशल थोड़े थोड़े फैक्टर्स अलग हो सकते हैं, लेकिन जो ओवरऑल एसेंस है ना गवर्नेंस का, वो भारत europe में हर जगह सिमिलर है, ठीक है। खैर, इसलिए बोलता हूं ग्लोबल पर्सपेक्टिव जनरेट कीजिए, समझिए थोड़ा चीजों को। नेक्स्ट चीज, each one felt that it who must have colonies to add to its prestige and power. कहने का मतलब सबको यह लगा कि अपने, अपने इस ईगो को फीड करने के लिए कॉलोनीज हमारे पास ज्यादा से ज्यादा होनी ही चाहिए। Imperialism became the fashion of the age. Europeans के लिए imperialism फैशन बन गया। ब्रिटेन के शासक अपने नाम में emperor of India word use करते थे, ठीक है। 47 के बाद वो टाइटल उन्होंने छोड़ा है। 47 तक ब्रिटेन के जितने भी शासक रहे वो अपने नाम के साथ एम्परर ऑफ इंडिया वर्ड जोड़, जोड़ने लगे। वो उनके लिए मतलब कहीं भी किसी भी वो कोर्ट में एंट्री होते थे तो उनका दरबान एम्परर ऑफ इंडिया कहकर उन्हें बुलाता था, तब उनकी एंट्री होती थी, ठीक है, अनाउंस करते थे उन्हें। तो ये अनाउंस करने वाला खेल, फिर अनाउंस, अनाउंस कर रहे हैं अगर आप किसी राजा को, किसी बड़े फिगर को, इस तरह के पॉलिटिकल फिगर को, तो उसके साथ क्या-क्या टाइटल्स जुड़े, तो सभी को ये होड़ लगी कि हमारे साथ ये टाइटल्स होने चाहिए, हम यहाँ के एम्परर, हम यहाँ के जो है वो आर्च ड्यूक, या हम यहाँ के विस्काउंट हो, हम यहाँ के जो है वो अर्ल हो, ड्यूक हो, प्रिंस हो, सब में ये होड़ लगी, सबको इस तरह के टाइटल्स चाहिए थे।
ठीक है, सबको अपने नाम के साथ जुड़ा होना चाहिए था कि हमारे पास इतनी कॉलोनीज हैं। तो यूरोपियन के लिए प्राइड की बात हो गई, यानी कि एक्सप्लॉइट करना, नेटिव पॉपुलेशन को मारना, नेटिव पॉपुलेशन को एक तो आपने मार दिया लड़कर, चलो लड़के मरा है अगर कोई व्यक्ति तो उसके लिए भी थोड़ा सम्मान है, लेकिन आप उसको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, उसको धोखा दे रहे हैं, उसको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, उसका खून चूस रहे हैं आप, और उसमें वो अपना प्राइड ढूंढ रहे हैं। एंड दे प्राउडली से, आज तक ब्रिटेन की जनता में ये प्राइड है, फॉल्स प्राइड है कि जो उन्होंने कॉलोनाइज किया है इतने सारे देशों को, तो europe में आज भी ये प्राइड है। अब भारत कॉलोनाइज हो गया तो हमारे लिए colonization, मैं colonization को इतना एंटी में पढ़ा रहा हूं, क्यों? क्योंकि भारत कॉलोनाइज हो गया ना, हमने सफर किया है। लेकिन europe में colonization ग्लोरीफाई करके पढ़ाया जाता है क्योंकि उन्होंने कॉलोनाइज किया है एंड दे वांट। और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद डी colonization का जो थर्ड फेज है उसके बाद भी फिर से उन्होंने कॉलोनाइज किया है, पॉलिटिकली नहीं, पॉलिटिकली नहीं लेकिन इकोनॉमिकली किया है उन्होंने। समझाऊंगा किस तरह इकोनॉमिकली colonization होता है, ठीक है। खैर नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, writers and speakers in England, France and Germany opened institutions to promote the idea of imperialism and took great pride in calling their territories as empires. Germany, France, ये जो बड़ी शक्ति है, इटली, स्पेन, पुर्तगाल, यूनिवर्सिटीज खुल गई, कैम्ब्रिज, ऑक्सफोर्ड वगैरह में पढ़ाया जा रहा है imperialism क्या महान चीज है, बहुत बढ़िया। भारत में ऐसे अंग्रेजी, भारत में ऐसे अंग्रेजी विद्वान बैठे हैं जो भारत में imperialism की वाहवाही कर रहे हैं। भारत में इतनी गरीबी बढ़ा दी है कि उस गरीबी से निकलने के लिए जो थोड़ा बहुत जिनके पास रिसोर्सेज हैं वो तुरंत अंग्रेजों से चिपक गए आफ्टर 1835। ठीक है, तो भारत में एक ऐसा वर्ग क्रिएट कर दिया जो अंग्रेजों का लॉयलिस्ट बना। तो वो जो लॉयलिस्ट वर्ग है उनकी गलती नहीं थी, मजबूरी ही थी उनकी, मजबूरी में किया उन्होंने। और जो लॉयलिस्ट नहीं बन सके, ऐसा नहीं है कि वो नहीं बनना चाहते थे, उनके पास रिसोर्सेज ही नहीं थे, वो इतने बैकवर्ड क्षेत्र में थे, अंग्रेजों को उनसे कोई काम ही नहीं था। लॉयलिस्ट अंग्रेजों ने केवल उन्हें बनाया जिनको लॉयलिस्ट बनाने में अंग्रेजों की कम से कम इन्वेस्टमेंट लगे, दैट मीन्स जो ऑलरेडी रिसोर्सफुल हो। ठीक है, खैर नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, अगला कारण है द सिविलाइजिंग मिशन। अब नेशनलिज्म भर दिया, आप रेशियली सुपीरियर हो, सभी यूरोपियंस में यह बात डाल दी। अगर आप रेशियली सुपीरियर हो और अगर African, Asian, South East Asian, Indians अगर रेशियली इंफीरियर हैं, तो ये हम वाइट्स की जिम्मेदारी है कि हम उन सभी बैकवर्ड लोगों को, बारबेरियन लोगों को क्या करें, सिविलाइज करें। ये भावना डाल दी यूरोपियंस में उन्होंने आपस में। ठीक है, सो देखिए, in the minds of many Europeans imperialist expansion was very noble. ठीक है, उनका बहुत सारे देखिए जो एक्चुअल बड़ी शक्तियां हैं जो ये खेल चला रही है वो तो जानती है सब बकवास है, ठीक है, हमने उन्होंने ये आइडियाज निकाले हैं तो वो भली भांति जानते हैं, लेकिन जो आम जनता है जो मैनिपुलेट हो जा रही है, ठीक है, उनके लिए तो ये नोबल है। नोबल क्या है कि हम आपको टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कर रहे हैं, हम आपको नया इकोनॉमिक सिस्टम दे रहे हैं, हम आपको अंग्रेजी कपड़ा पहना रहे हैं, हम आपको जो है वो सिविलाइज कर रहे हैं, आप बारबेरियन हो, ठीक है, हम आपको सिविलाइज कर रहे हैं। They considered it a way of bringing civilization to the backward people of the world. Backward, right? Quotations में। द फेमस इंग्लिश राइटर, अब देखिए रुडियार्ड किपलिंग, रुडियार्ड किपलिंग का नाम आप जानते होंगे, इसने जंगल बुक लिखी है, ठीक है, बंबई में पैदा हुआ था ये और भारत में काफी समय रहा। सो फेमस इंग्लिश राइटर है Rudyard Kipling, ask his countrymen to shoulder what he called the white man's burden. So Rudyard Kipling ने कहा है व्हाइट मैन्स बर्डन है, व्हाइट मैन्स बर्डन यानी कि गोरे व्यक्ति के ऊपर यह जिम्मेदारी दी है भगवान ने कि हमें सभी लोगों को सिविलाइज करना है। तो यूरोपियंस ने African, Asian, South East Asian, भारतीय जितने भी राष्ट्र, जितने भी भारतीय पॉलिटिकल जो भी रीजन थे उनको कॉलोनाइज करने के पीछे कारण ये दिया कि हम गोरी चमड़ी के लोग आपको क्या कर रहे हैं, सिविलाइज करने का काम कर रहे हैं, ठीक है। और भारत में इतनी गरीबी उन्होंने बढ़ाई कि भारतीय लोग भी बोले कि भैया पेट भर दो, माई बाप कुछ मर्जी बोलो उसके बाद आप, ठीक है, हमको दो वक्त का खाना दे दो, ये जो भूखमरी बीमारियां फैल रही हैं ये ठीक कर दो, उसके अलावा आप दिन को रात का हो गया मानने को तैयार हैं, ठीक है। ऐसा माहौल भारत में क्रिएटेड था। नाउ जूल्स फेरी एक और है, फ्रेंच है ये, इस बार नाम याद रखेंगे जूल्स फेरी, ये एग्जाम्पल्स हैं सीधा सीधा, और अपनी तरफ से भी आप एग्जाम्पल्स ढूंढेंगे। देखिए इन सभी पॉइंट्स को पढ़ने का मतलब क्या है, जरूरी नहीं है कि सारी चीजें मैं आपको इन पॉइंट्स में दे दूंगा, नहीं, मैंने बोला ना मेरी क्लासेस कॉन्सेप्ट जनरेट करने की है, मैं आपके कॉन्सेप्ट तैयार कर रहा हूं। फैक्ट इकट्ठा, फैक्ट इकट्ठा करने की हम कोशिश ज्यादा से ज्यादा कर ही रहे हैं, लेकिन उसके अलावा अगर आपको लगता है कि कोई फैक्ट है जो आप खुद से ढूंढ सकते हो तो ढूंढिए जरूर, गूगल पे सर्च कीजिए इन सब चीजों को, ठीक है, कि किस तरह जो है वो गूगल है अब आपके पास, जो नाइनटीन नाइंटीज़ के बेचारे जो 2010 से पहले के जो एस्पायरेंट्स थे उनको लाइब्रेरीज में जाकर धक्के खाने पड़ते थे, अब आपके सामने सब कुछ है। अब सिविलाइजिंग मिशन पर आप आर्टिकल्स पढ़िए कि सिविलाइजिंग मिशंस को लेकर जो है वो जितने भी बड़े यूरोपियन और एज वेल एज यूएस और भारतीय जो बड़े प्रिंट्स हैं उन्होंने क्या लिखा है इस पर। भारतीय विद्वान है, यूरोपियन विद्वान है, ठीक है, चाइनीज जापानीज विद्वान है, उन्होंने इस, इस टॉपिक पर क्या लिखा है। अपना केवल मेरे द्वारा क्रिएटेड जो परसेप्शन है उसी को ना फॉलो करते हुए आपको अपना, मैंने बोला ना, ओरिजिनलिटी ऑफ थॉट लेकर आना है, तो कुछ खुद से भी तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी ना, सभी कुछ टीचर थोड़ी बता देगा आपको। और यूट्यूब पे फ्री कंटेंट में सब कुछ जान लेंगे आप। हम्म, खैर आगे बढ़ते हैं, जूल्स फेरी। जूल्स फेरी ने इन फ्रेंच में क्या कहा? Said superior races have the duty of civilizing the inferior races. Clear कर दिया उसने कि जो सुपीरियर रेसेस हैं वो इंफीरियर रेसेस को सिविलाइज करें, ये उनकी जिम्मेदारी है। उसके अलावा क्रिश्चियन मिशनरीज की बात देखें, Christian missionaries dedicated to spreading Christianity also played their part in promoting the idea of imperialism. अब क्रिश्चियन मिशनरीज ने देखिए क्या किया, जैसे जैसे ज्योग्राफी, जैसे जैसे साइंटिफिक इन्वेंशंस हुए ना फिफ्टीन सेंचुरी में, तो जो पोप है उसने पुर्तगाल और स्पेन के जो वहां के प्रिंसेस हैं उन्हें कहा कि आप लोग फैलाइए क्रिश्चियनिटी, हम आपको टेक्नोलॉजी पैसा वगैरह देते हैं, हम आपको मैन पावर प्रोवाइड करते हैं, हम आपको ब्रेन पावर देते हैं, आप टेक्नोलॉजीज डेवलप कीजिए और ज्योग्राफिकल डिस्कवरीज कीजिए और क्रिश्चियनिटी को बढ़ाइए आगे। सो क्रिश्चियनिटी को बढ़ाया गया। पहले पुर्तगालियों ने अपने मिशनरीज लेकर गए, लेकिन अगर अंग्रेजों की बात करें, ब्रिटिशर्स की बात करें, तो 1813 के बाद भारत में ऑफिशियली मिशनरीज ने आना शुरू किया। लेकिन उसके अलावा africa में भी, साउथ ईस्ट एशिया, उसके अलावा नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका में क्रिश्चियन मिशनरीज पुर्तगाल, स्पेन, फ्रांस, ब्रिटेन सब की तरफ से जाते रहे। तो पहले क्रिश्चियन मिशनरीज जो है वो खुद जाते थे क्रॉस को लेकर अपने। अब उन क्रिश्चियन मिशनरीज को वहां के लोकल लोग मार लगा दिया करते कि तुम कैसे हमारे ट्राइबल देवता को ऐसे बोल रहे हो, ठीक है। अब उन क्रिश्चियन मिशनरीज को मार लग गई तो जो उनके पीछे जो बैठी है एरिस्टोक्रेटिक क्लास, वो अब उन क्रिश्चियन मिशनरीज को मिलिट्री सपोर्ट प्रोवाइड करने लगे कि लीजिए आप ये दस हजार सैनिक ले जाइए अपने साथ और करिए अपनी प्रीचिंग। तो अब जो ट्राइब जिसने पहले उन क्रिश्चियन मिशनरीज को मारा था, अब उनको सेना का सामना करना पड़ा। मैं साउथ अमेरिका और नॉर्थ अमेरिका सिनेरियो समझा रहा हूं आपको, ठीक है। और अब उन सेनाओं ने उन नेटिव्स को मारा पीटा और जो सर्वाइविंग रह गए उनको घुटने के बल बिठाकर उनको बैप्टाइज किया गया, या जो भी उनके ऊपर जो है वो क्रिश्चियन सेरेमनी की गई और उन्हें क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट किया गया फोर्सफुली। यही सेम चीज इस्लाम ने भी करी है, यही सेम चीज कई जगहों पर हमें हिंदुइज्म के साथ भी नजर आती है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि जो क्रिश्चियनिटी और इस्लाम है उसी पर ही ये दाग है, फोर्सफुल कन्वर्जन, ठीक है। अब ये जो हिंदुइज्म में फोर्सफुल कन्वर्जन है ना, मैं मेडाइवल पीरियड में नहीं नजर आता। ये जो ब्राह्मणिक कल्चर में फोर्सफुल कन्वर्जन है ना, हमें ये एंशिएंट पीरियड में ढूंढना पड़ेगा। मैंने आपको बताया था ना एक छोटा सा एग्जांपल कि वक्टकों ने अगर वक्टकों ने अगर किसी एक ब्राह्मण को पैच ऑफ लैंड दिया तो उसने वहां के उस पैच ऑफ लैंड के आसपास जो ट्राइबल्स थे उसके ट्राइबल लीडर को उसने क्षत्रिय घोषित कर दिया और उसकी जनता को शूद्र। तो इस तरह भारतीय ट्राइबल्स में ब्राह्मणिक कल्चर फैलाया गया है, पढ़ेंगे उसके बारे में भी।
क्योंकि जो भारतीय ट्राइबल्स हैं उनके अपने अपने धर्म, उनके अपने डाइटीज थे, ठीक है। हिंदुइज्म धीरे धीरे इन्फ्यूज हुआ है उनमें। हिंदुइज्म कहना गलत, मतलब गलत रहेगा, सही नहीं रहेगा। पहले ब्राह्मणिक, पहले वैदिक ब्राह्मणिज्म, फिर सनातन धर्म जो है वो धीरे धीरे इन्फ्यूज हुआ। तो हम पढ़ेंगे कि हिंदुइज्म का जन्म कैसे हुआ है, डेवलपमेंट कैसे हुआ है, सारी चीजें हम समझेंगे, ठीक है। तो जैसे मैं, जैसे आम जो धारणा बनी हुई है, मैंने बोला ना आम जनता का इतिहास और एरिस्टोक्रेटिक क्लास का इतिहास, रूलिंग क्लास का इतिहास, दो अलग अलग तरीके के इतिहास है। तो अगर आप आम जनता का इतिहास पढ़ेंगे तो इस्लाम ने तलवार की नोक पे हिंदुओं को इस्लाम में कन्वर्ट करवाया। लेकिन अगर आप इसी इसी करवाया, गलत नहीं है, करवाया, डेफिनेटली करवाया, ठीक है। लेकिन अगर आप इसी क्रम में थोड़ा एंशिएंट टाइम में चले जाएंगे ना, तो ब्राह्मणिकल लोगों ने भारतीय ट्राइबल्स को भी तलवार के नोक पे ब्राह्मणिकल कल्चर जो है वो अडॉप्ट करने पे मजबूर किया है। सो यही same thing goes for China में जो धर्म पॉपुलर है, कन्फ्यूशियसनेस जो है वो फैलाई गई है, ठीक है, ताओइज्म फैलाया गया है, बुद्धिज्म भी तलवार की नोक पर चाइना ने भी फैलाया है, ठीक है। उसके अलावा अपना पेगनिज्म जो अपना ट्राइबल धर्म है वो मंगोल्स ने जो दूसरों पर इंपोज करने की कोशिश करी, भले ही बाद में वो फिर इस्लाम में कन्वर्ट हो गए। वही सेम चीज इस्लाम ने करी है, वही सेम चीज क्रिश्चियनिटी ने करी है। सो हर धर्म का पॉलिटिकल इस्तेमाल किया गया है। बस आ, मतलब बस पॉइंट इतना है कि अब देखिए इस्लाम ने तलवार की नोक पर इस्लाम को प्रोपगेट किया, ये हम भारत में बोल सकते हैं, लेकिन अगर आप इस्लामिक कंट्री में बोलेंगे तो आपको पत्थर पड़ जाएंगे। सिमिलरली मैं बोल रहा हूं जिस तरह की ब्राह्मणिक कल्चर को ट्राइबल ट्राइबल लोगों पर इंपोज किया गया, ये मैं भारत में बोल रहा हूं तो जो तो जो मतलब कि बहुत ऐसे भारत में ऐसे जो जनता है या जो इस लेक्चर को देख रहे हैं जो इस बात से हर्ट हुए होंगे वो मुझे गाली देंगे। सिमिलरली अगर आप europe में बैठकर क्रिश्चियनिटी के क्रिश्चियनिटी के बारे में बोलोगे कि क्रिश्चियनिटी तलवार के नोक पर फैलाई गई तो वहां पर भी आपको गाली दी जाएगी। सिमिलरली सिमिलरली अगर आप चाइना में जाकर या वैसे फिलहाल तो कहीं भी बैठकर अगर आप चाइनीज पॉलिसी को क्रिटिसाइज करते हैं तो वहां की गवर्नमेंट आपको, वहां की नॉट जस्ट गवर्नमेंट लेकिन वहां के लोग भी आपको क्रिटिसाइज करेंगे, पत्थर भी पड़ सकते हैं, मारा भी जा सकता है, गायब भी किया जा सकता है आपको, ठीक है। सो ये भारत के लिए एक्सक्लूसिव नहीं है या ईरान, इराक या मतलब जो इस्लामिक कंट्रीज है उनके लिए नहीं है, ये क्रिश्चियनिक जो क्रिश्चियन कंट्री है उनके लिए एक्सक्लूसिव नहीं है, ये पूरी दुनिया का सिस्टम है, ऐसा ही चल रहा है, ठीक है। तो समझिए इस चीज को, बहुत जरूरी है। आप अगर एक सिविल सर्वेंट बनना चाहते हैं तो तटस्थता, मैंने बोला ना न्यूट्रलिटी आनी बहुत अनिवार्य है आपके लिए, तो इस तरह की छोटी छोटी चीजें आपको पता होनी चाहिए। खैर आगे बढ़ते हैं। सो, जैसा कि मैं आपको बोल रहा था, usually they went alone into unknown areas in a spirit of duty. कौन? Christian missionaries. Very often they were followed by profiteering traders and soldiers, very often, ठीक है। पहले क्रिश्चियंस, पहले मिशनरीज को भेजा जाता था। देखिए क्रिश्चियनिटी ने किस तरह धर्म का इस्तेमाल किया, पहले उन्होंने क्रिश्चियन मिशनरीज को भेजा ट्राइब्स में, क्रिश्चियन मिशनरीज ने कन्वर्ट करने की कोशिश करी, नहीं हुए ट्राइबल्स, उनको मार के भगाया।
अब पीछे से सैनिक और सोल्जर्स गए, सोल्जर्स गए और ट्रेडर्स गए। अब फोर्सफुली कन्वर्जन भी हुआ और ट्रेडिंग सिस्टम भी एस्टेब्लिश हुआ। पहले अगर केवल सोल्जर्स और ट्रेडर्स जाते तो, तो कोई पॉलिटिकल कारण नहीं होना था, है ना। अगर आपको पचास हजार लोगों को मोटिवेट करना है, अगर किसी सात समंदर पार करके दूसरे आइलैंड में जाकर आप वहां के लोगों को मारें, तो उन पचास हजार लोगों को आपको कारण बताना पड़ेगा ना। और अगर अब उन पचास हजार लोगों को आप ये कारण बताएं कि आपके धर्म गुरुओं को मार दिया उन्होंने, देखिए जो वो क्रिश्चियनिटी, जो वो क्रॉस लेके गए थे उसी क्रॉस में उनको टांग के आ गए वो, तो अब उन पचास हजार लोगों में जोश है कि नहीं हमें अपने धर्म की रक्षा करनी है। तो धर्म खतरे में है, ये खतर, ये जो भाव है ये फैलाया जाता है, ठीक है। It is a political move, ये एक पॉलिटिकल मूव है जो लिया जाता है एक्सपेंशन के लिए, चाहे वो सोशल हो, पॉलिटिकल हो, इकोनॉमिक हो, ठीक है। खैर आगे देखिए, Now very often they were followed by profiteering traders and soldiers. Wars often took place to protect the missionaries. All this seemed quite natural to most Western people who considered it their nation's destiny to civilize and Christianize the people of Asia and Africa. Now, Crusades जो हैं वो डार्क एजेस से, मिडल एजेस से चली आ रही हैं। सो पोप के कहने पर तीन चार क्रूसेड्स हुई हैं, चार पांच क्रूसेड्स हुई हैं europe से जेरूसलम, कॉन्स्टेंटिनोपल को कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। वो मैंने आपको बताया ही इकोनॉमिक क्या मतलब उसके पीछे कारण है, ठीक है। सो, कहने का मतलब जो यूरोपियन शक्ति है ना, उनके लिए ये कॉन्सेप्ट नया नहीं था कि हमें दूसरे, दूसरे के देश में जाकर उनको क्रिश्चियनिटी सिखानी है। इसीलिए जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद ये हुआ तो यूरोपियन जो लोग हैं उनको कोई इसमें कोताही, मतलब, अ, कोई इसमें जो है वो बुरी बात नहीं लगी और उन्होंने आसानी से इस जो है वो पैटर्न को फॉलो किया because it was already established, ठीक है। ये मिडल एजेस से चला आ रहा था europe में। नाउ प्रेसिडेंट मैकिनली ने देखिए क्या कहा है, यूनाइटेड स्टेट्स के प्रेसिडेंट ने, ठीक है। He was the president, he got shot in 1901। एक एनार्किस्ट ने इनको गोली मार दी थी। क्यों? क्योंकि ये ऑप्रेसर, ऑप्रेशन का सिंबल बन गए थे। देखिए इनकी जो एक स्टेटमेंट है बहुत फेमस, वो कितनी मतलब ऑप्रेसिंग है। Now President McKinley of United States sums up the reason of annexing the Philippines in these words. Philippines का जो एनेक्स किया है यूनाइटेड स्टेट ने, ठीक है, मैं आपको समझाऊंगा आगे अभी, यूनाइटेड स्टेट्स द्वारा किया गया जो imperialism है उसके बारे में आपको बताऊंगा मैं। Annexing the Philippines in these words, there was nothing left to do but to take them all and to educate the Filipinos and civilize and Christianize them as our fellow men for whom Christ also died. ठीक है, तो जो क्रिश्चियनिटी में ना ये बात बोली गई कि Christ, Christ died for everyone, Christ ने अपनी जान दे दी सबके लिए, ये बात जो है वो न्यू टेस्टामेंट में लिखी है। खैर अब इस चीज को पॉलिटिकली कैसे यूज किया जाता है? प्रेसिडेंट मैकिनली क्या बोल रहे हैं कि फिलिपिनो के जो लोग हैं ना, उनको क्रिश्चियनिटी चाहिए ताकि उनकी सोल्स को हम साल्वेशन प्रोवाइड कर सकें। ये नहीं कह रहे कि वो ट्रेडिंग पोर्ट है चाइना और जापान और रशिया के साथ और पैसिफिक ओशियन का जो ट्रेड है, या वो एक चेक पॉइंट है ताकि ऑस्ट्रेलिया जो है वो अपने आप को, या जो ऑयल वेल्थ है फिलिपिनोज और नीचे पापुआ न्यू गिनी की, उस पर जो है वो कंट्रोल लिया जा सके। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, role of explorer and adventurer. अब जो एक्सप्लोरर्स हैं उनका क्या रोल है? अब देखिए, Vasco da Gama was an explorer, ठीक है, वो कोई एक इंपीरियलिस्टिक या कॉलोनिस्ट नहीं था, वो एक्सप्लोर करने आया था, वो ढूँढने आया था। कोलंबस वाज एन एक्सप्लोरर, ठीक है, Ponce de Leon was a explorer. तो ये सब जो एक्सप्लोरर्स हैं ये नया ज्योग्राफिकल एरिया ढूंढना चाहते थे, इनका एम्बिशन था, ठीक है। तो लेकिन इनको जो गव-, जिस देश के थे, जिन, जिस भी सरकार के अंडर ये थे, वहाँ से इनको ये ऑर्डर हुआ करते थे कि जहाँ पर भी तुम्हें अगर कोई भी नया आइलैंड मिलता है, ये लो तुम दो तीन शिप ले जाओ, इतने तुम सैनिक ले जाओ, ऐसा ना हो कि वहाँ जाके तुम्हें मार लगे, ठीक है। तो तुम्हें जहाँ भी जो भी आइलैंड, जो भी ज्योग्राफिकल लैंड मिलता है ना, वहाँ के रिसोर्सेज का पता कर लाना कि वहाँ पर कितने लोग रहते हैं, कौन-कौन सी ट्राइब्स हैं, किस तरह के हथियार हैं उनके पास, क्या कोई और यूरोपीय शक्तियाँ वहाँ पहुँची हैं नहीं पहुँची हैं, क्या उनके पास कोयला है या इस तरह के, मतलब क्या क्या एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस है, यानी वहाँ के रिसोर्सेज, नेचुरल मिनरल्स, सारी जानकारी इकट्ठा करके ले आना, ठीक है, ताकि सरकार को अपनी तरफ से इस तरह के एक्सपीडिशंस ना भेजने पड़े। तो एक्सप्लोरर्स तो थे ही europe में, जब धीरे, जब europe में शुरुआती सिक्सटीन्थ और फिफ्टीन सेंचुरी के लास्ट में और सिक्सटीन सेंचुरी के शुरू में europe, यूरोपियंस में जब ये भाव जागा और उनको जब टेक्नोलॉजीज मिली, ठीक है, नेवल टेक्नोलॉजी, जैसे नेवल इन्वेंशंस और डिस्कवरीज जब हुए, तो उन्होंने पूरी दुनिया नाप दी, ठीक है, सौ ही सालों में, और उनको बैकअप दिया उनके पीछे बैठी हुई सरकारों ने, ठीक है। देखिएगा, explorers also helped in spreading imperialism. कैसे? They went into unknown और little known territories and brought back reports that often indicated opportunities for trade and development. ठीक है, वास्को डिगामा, भा-, वास्को डिगामा भारत जब पहुँचा और भारत से जब europe गया तो पुर्तगाल में जाके उसने क्या बताया? पुर्तगाल में जाकर जब उसने दिखाया ना, दिखाया ना कि देखिए मैं इतने मसाले ले आया हूँ कैलीकट से, तो उसने बताया ना कि मिल गया मुझे रास्ता, ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी है। कोलंबस जब अमेरिका पहुँचा, अमेरिका में जब उसने देखा माहौल और फिर जब वो वापस गया तो europe जाकर क्या बताया उसने कि ये पूरा का पूरा कॉन्टिनेंट है जहाँ पर इतने सारे रिसोर्सेज हैं, ठीक है। Now on the basis of such reports a trading post would first be set up, next gradually The explorers' home government would arrange to take over protection and entire area around the trading post. Then this government would proceed to claim the entire territory. The work of explorers and adventurers was particularly important in Europe's taking over Africa. Not just Africa but also India. Example देता हूं, जैसे पुर्तगाली आए कैलीकट में, कैलीकट में ट्रेडिंग पोस्ट डाली, सूरत में ट्रेडिंग पोस्ट डाली, गोवा में ट्रेडिंग पोस्ट डाली। फिर उसके नीचे वाला जो पॉइंट है, ठीक है, फिर उस ट्रेडिंग पोस्ट को उन्होंने पहले प्रोटेक्ट करना शुरू किया। क्यों? क्योंकि अरेबियंस ने कैलीकट में या गोवा में या सूरत में ट्रेड नहीं करने दिया पुर्तगालियों को, क्योंकि अरेबियंस का ऑलरेडी एग्जिस्टेड था सिस्टम, और अरेबियंस जो है वो जानते थे पुर्तगाली europe से आए हैं, और जो ऑटोमन एम्पायर ने कॉन्स्टेंटिनोपल को कंट्रोल में लाया है, रेड सी का ट्रेड अपने कंट्रोल में लिया है, तो अरेबियन ये चाहते थे, फारसी या तुर्की ये चाहते थे कि भारत से जितना भी सामान है वो यूरोपीय हम यूरोपीय जो है वो हमारे माध्यम से खरीदें, ताकि मध्यस्थ का रोल निभाते हुए तुर्कियों को फायदा हो। और अगर यूरोपीय डायरेक्ट खरीद के ले जाएंगे भारत से तो तुर्कियों की मध्यस्थता खत्म हो जाएगी, ठीक है। तो कॉन्फ्लिक्ट था, तो पुर्तगालियों ने अपनी अपनी जो अपनी जो पहले सेटलमेंट थी, जो ट्रेडिंग पोस्ट थी, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए सेटलमेंट बनाया। फिर उस सेटलमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए फोर्टिफिकेशन क्रिएट किया। उस फोर्ट के माध्यम से उन्होंने ज्योग्राफिकल टेरिटरीज एक्वायर की, गोवा को एक्वायर कर लिया। मुझे आप बताएंगे गोवा किससे लिया है पुर्तगालियों ने और किस सन में लिया है, ठीक है। फिर गोवा, गोवा के बाद बॉम्बे के जो आइलैंड्स है वो एक्वायर किए, कैलिकट को एक्वायर किया। धीरे धीरे पॉलिटिकल अधिकरण शुरू हुआ, छोटी छोटी व्यापारिक कोठियों को एक्वायर किया, बड़ा पॉलिटिकल अधिकरण नहीं किया, लेकिन पहले छोटी छोटी व्यापारिक कोठियां एक्वायर करी। और ये शुरुआत हुई किससे? एक्सप्लोरर से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखिएगा backwardness of Asia and Africa. अब एशिया और africa बैकवर्ड था, इस वजह से भी उनको कॉलोनाइज कर लिया गया। देखिए, देखते हैं कैसे, ठीक है। The most important condition favouring the imperialistic conquest of Asia and Africa was that the industrial revolution had not come to this part of the world, ठीक है। देखिए, अगर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन एशिया और africa में आ गया होता, अगर वो भी प्रोड्यूसिंग कंट्रीज होती, तो उनकी भी मिलिट्री स्ट्रांग होती, उनकी भी मिलिट्री स्ट्रांग होती, तो यूरोपीय जब आते तो उनका वो सामना कर लेते, ठीक है। यूरोपियंस ने, यूरोपियंस के पास बेटर मिलिट्री, बेटर इक्विपमेंट क्यों थे? क्योंकि उनके पास इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन था, राइट, जो कि अफ्रीकन और एशियन कॉलोनीज के पास नहीं था। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, the craftsman produce goods of fine quality that westerners admired and desired. तो मैंने आपको बताया ना, भारत से अंग्रेजों ने, यूरोपियंस ने पहले तैयार सामान एक्सपोर्ट किया, but they relied entirely on hand tools which meant production on on a small scale. लेकिन भारत के, भारत का एग्जांपल लेकर चलते हैं, that is true for Asia and southern, जो साउथ ईस्टर्न एशियन कॉलोनीज है उन सबके लिए ट्रू है, ठीक है। So they entirely relied on hand tools. Bharat में सभी नकाशी, सब, सारा जो है वो हैंडलूम मैनुअल लेबर से हो रहा था, ठीक है, इसलिए प्रोडक्शन कम था obviously. In comparison with the production of western countries in nineteen century, Asian and African methods were backward.
वेस्टर्न कंट्रीज में, europe में, यूएस में इंडस्ट्रीज लगी, धागा बनाने की मशीनें आ गई। भारत में भी चरखे से धागा बन रहा है। सो दैट मीन्स भारत में जहां पर मतलब एफिशिएंसी ज्यादा है ना उनकी, वो ज्यादा धागा बना रहे हैं, ज्यादा कपड़ा बना रहे हैं, ठीक है। Also because of lack of knowledge that the industrial revolution had brought to the West, the two continents were militarily, militarily unable to stand up to the armed might of power of Europe. Armed might and power of Europe. सीधा सा पॉइंट है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ने पैसा बढ़ा दिया europe में, पैसा बढ़ा दिया तो हथियार बढ़ गए europe में। भारत के लोग अभी भी तलवारों से लड़ रहे हैं और अंग्रेज लेके आ रहे हैं मस्केट्स अपने साथ, ठीक है, गैटलिंग गन्स लेकर आ रहे हैं, भारतीय उसका सामना नहीं कर पा रहे। भारत की वो ये भी पुरानी तोपें हैं, उन्नीस उन्नीस बीस बीस फुट लंबी, जिसको हाथियों से घसीट के ले जा रहे हैं वो। भारत की सेना में अभी भी कैवल, कैवलरी है, लाइट और हैवी आर्म्ड है, ठीक है, इन्फेंट्री है लाइट हैवी आर्म्ड। लेकिन अंग्रेजों की जो कैवलरीज हैं, अंग्रेजों की जो इन्फेंट्रीज हैं, वो बंदूक हैं उनके पास। उनके पास जो तोप है, आर्टिलरी है, वो छोटी हैं और वो ज़्यादा एफिशिएंट है, ज़्यादा नुकसान कर सकती हैं। सो जो एशियन और अफ्रीकन जो मिलिट्रीज हैं वो सामना नहीं कर सकी अंग्रेजों का या अन्य यूरोपियन शक्तियों का। Now governments of the countries of Asia and Africa were weak in the nineteen century, though in ancient and medieval times powerful empires had existed there. So अगर हम अरेबिया की बात करें, भारत की बात करें, तो जैसा कि मैंने कहा ना, खासकर जहांगीर के समय एक ऐसा टाइम था कि जो वेस्टर्न हेमिस्फीयर है, आगरा एंड दिल्ली या दिल्ली आगरा जो है वो सबसे बड़ी पॉलिटिकल शक्ति थी और बंगाल सबसे अमीर जो है वो सिटी था या रीजन था मेडाइवल टाइम्स का, वेस्टर्न हेमिस्फीयर में, sorry not western but eastern hemisphere में, ठीक है। तो दैट मींस मेडिवल पीरियड में भारत में बड़ी शक्तियां थी, चाइना बड़ी शक्ति था, साउथ ईस्ट एशिया में और भी बड़ी शक्तियां थी एंशिएंट और मेडिवल में, लेकिन europe में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आने की वजह से वो सब जो है वो ओवरशैडो हो गई, उनकी ग्लोरी, ठीक है, उनकी माइट जो है वो ओवरशैडो हो गई। नेक्स्ट देखिएगा, in the nineteen century the old ways of governing were still followed even though they had outlived their usefulness. Bharat में जमींदारी जागीरदारी क्राइसिस, भारत में मनसबदारी, भारत में वही पुराना कोतवाल सिस्टम, ठीक है। तो भारत का एग्जांपल लेकर, भारत का जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो मुगल समय से जो चले आ रहा था वही था, ठीक है, जो कि पुराना हो चुका था। समय के साथ आपको एडमिनिस्ट्रेशन को दुरुस्त करना है, लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन तो तभी दुरुस्त होगा ना जब इकोनॉमी स्ट्रांग होगी। अब इकोनॉमी अंग्रेजों के पास है तो एडमिनिस्ट्रेशन और स्पॉइल होगा, क्यों? क्योंकि जो एरिस्टोक्रेटिक क्लास है वो अपने गेन्स को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करेंगे, तो आम जनता जो है वो पिसेगी ही पिसेगी। सो मेडिवल टाइम्स में जहां जहां पर एडमिनिस्ट्रेशन स्ट्रांग था, मॉडर्न टाइम्स में एंटर करने के बाद उन्होंने उसको चेंज नहीं किया, बदलाव नहीं लाया, जिस वजह से वो और चरमराता गया और अंग्रेजों ने उसका खुलकर फायदा उठाया। सो भारत का एग्जाम्पल उठाते हुए हम africa को भी, africa को भी मतलब africa के लिए भी यही सेम बात बोल सकते हैं कि उनका जो एग्जिस्टिंग ट्राइबल जो एडमिनिस्ट्रेशन था वो चरमरा गया, वो था नहीं अंग्रेजों के या यूरोपियंस के, यूरोपियन के एडमिनिस्ट्रेशन का सामना नहीं कर सके वो। सिंपल सी बात है। कैसे नहीं कर सके, क्यों नहीं कर सके, देखिएगा। Strong nation states in modern sense had not developed. The people's loyalties were still towards their local princes as in feudal times or to tribal chieftains. ठीक है, जो लोग थे ना उनकी जो लॉयल्टी है वो वहां के लोकल प्रिंसेस ट्राइबल चीफ्स पे थी। अब उन लोकल प्रिंसेस और ट्राइबल चीफ्स को तो अंग्रेजों ने खरीद लिया था, ठीक है, या यूरोपियंस उनको अपने पॉलिटिकल कंट्रोल में ले आते थे। तो अब जैसा वो कहेंगे लोगों को वैसा ही करना पड़ा। तो मैंने बोला ना, बिहार, बंगाल और उड़ीसा की दीवानी क्यों ली अंग्रेजों ने, पॉलिटिकल कंट्रोल क्यों नहीं लिया? क्योंकि नवाब को कठपुतली बनाकर बिठाया जाए। मैंने हमेशा से बताया आपको कि अगर आप किसी पर्टिकुलर किसी, किसी अगर मार्केट को अगर आप एक्वायर करते हैं तो पूरा का पूरा नहीं जड़ से उखाड़ देते उसे, वहां के जो नेटिव्स हैं उनके साथ रिलेशन बनाने के लिए कोई एक मध्यस्थ आप रखते हैं। ठीक है, मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को अजमेर ले जाकर अजमेर का बिजनेस पहले हैंडओवर करवाया, फिर पृथ्वीराज चौहान को एग्जीक्यूट किया। ठीक है, तो ये जो पॉलिसी है ये थ्रू आउट सभी नेताओं ने यूज करी है, सभी लीडर्स ने यूज करी है। ठीक है, खैर, लेकिन इस लॉयल्टी का, इस लॉयल्टी होने का घाटा जो है वो नेटिव्स को होता है और फायदा जो है वो कॉन्करर को होता है। ठीक है, now these rulers cared little for the welfare of the people. अब ये जो ट्राइबल रूलर्स थे ना, ठीक है, वो अपने लीडर के बारे में बहुत कम, वो अपनी जनता के बारे में बहुत कम जो है वो कंसर्न थे। आज भी है, नॉट जस्ट फॉर इंडिया, लेकिन हर जगह जितने भी लीडर्स हैं पूरे दुनिया में, वो आज भी, आज से पचास साल पहले भी, सौ साल पहले भी बहुत कम कंसर्न थे अपनी जनता के लिए। उनके अपने पॉलिटिकल मोटिव्स होते हैं, उनको अपने पॉलिटिकल मोटिव्स को पूरा करने की वो कोशिश करते हैं। ठीक है, now these conditions help to explain how small bands of Westerners succeeded in gaining power and finally the backing of their governments in conquering the entire countries. ठीक है, सो यहां तक हमने आज ये पढ़ लिया। सो ऑल राइट, आज हम यहां पर आकर अपने टॉपिक को करते हैं कंक्लूड। सो आज हमने समझा New Imperialism के बारे में। सो New Imperialism में हमने केवल समझा New Imperialism के कारण क्या है, ठीक है। और अब हम देखेंगे जो नया वेव ऑफ imperialism है, यानी कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद यूरोपियन शक्तियां यूएस और जापान ने किस तरह africa और एशिया की अन्य जितने भी रीजन है उनको कॉलोनाइज किया। उसके अलावा हम डीकोलोनाइजेशन समझेंगे और फिर अंत में देखेंगे हम इंपैक्ट क्या रहा New Imperialism का, ताकि हमारी जो है वो एक ठोस जो है वो एक नींव बने, एक ठोस अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो, ताकि हम वर्ल्ड वॉर की तरफ बढ़ सकें।
ठीक है, सो आज के टॉपिक को मैं कंक्लूड करता हूँ। आई होप आपको पूरा imperialism का, imperialism के कारण आपको थॉरली समझ आए होंगे। तो जैसे कि मैंने बोला था ना, यहाँ से आपको फैक्ट नहीं मिलने वाला, आज का सेशन पूरा का पूरा कंसेप्चुअल था। सो इसी तरह के कंसेप्चुअल फैक्चुअल सेशंस अगर आप देखना चाहते हैं तो पिछले सेशंस को फॉलो कीजिए। StudyIQ के चैनल पर जाइएगा, मेरे नाम से प्लेलिस्ट मिल जाएगी, या अगर आप सिंपली यूट्यूब के सर्च बार पर मेरा नाम लिखते हैं तो भी वहां पर प्लेलिस्ट आ जाएगी। एक्सेस कीजिए उन सेशंस को और देखिए, पिछले सेशंस आपके लिए देखना बहुत अनिवार्य है। अगर आप नहीं समझेंगे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन, आपने नहीं पढ़ा होगा अमेरिकन रेवोल्यूशन को, सिविल वॉर को, तो आप आगे कनेक्ट नहीं कर सकते। So make sure you watch all those previous sessions. The link for the videos are link for the videos are also available. अगर आप इस वीडियो के नीचे जो पिन कमेंट है वहां पर प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। उसके अलावा अगर आप StudyIQ की एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं, वहां पर भी एक थरो कोर्स अवेलेबल है सीएससी के लिए, एक पूरा स्मार्ट कोर्स है, 1300 से प्लस वीडियोस है, सारा का सारा सिलेबस जो है वो कवर्ड है उस पर। आप अपने घर में आराम से कंफर्ट में बैठ के उस पूरे कोर्स को फॉलो कर सकते हैं। Make sure you install the application. The link for the application is right under this video. So आज के मैं सेशन को यहाँ कंक्लूड करता हूँ। आई होप आपको समझ आया होगा, सेशन अच्छा लगा बुरा लगा मुझे कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा। ठीक है, मैं सेशन को कंक्लूड कर रहा हूँ। मेरा नाम है विशाल चौहान, मैं मिलूंगा आपसे अगले सेशन में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Take care.